नमस्कार, गुड मॉर्निंग। और सभी कैसे हैं? सभी लोगों का स्वागत है FUTURE TIMES COACHING पर। और आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बात है हमारी कि उन्नीस सौ उनचास की, 1949, 1949 में, अ, चाइना में आपको पता थी, मैंने इससे पहले वाले लेक्चर में आपको बताया था कि 1949 में चाइना में एक नई पार्टी का आधिपत्य स्थापित हो गया, जिसका नाम क्या था? Communist party of China, CPC. ठीक है, 149, याद रखना 1949 की यह बात है। अब 1949 के बाद कम्युनिस्ट विचारधारा, कम्युनिस्ट विचारधारा जो चाइना की थी, वहां पर जो, अ, जो इस टाइम, इस समय पर जिसको नियंत्रण कर रहा था उनका नाम माओ था, और वो उनका जो दिमाग था वो क्या था? विस्तारवादी दिमाग था। अपने इसी विस्तारवादी दिमाग के कारण उन्होंने अपने आसपास जो तिब्बत वाला जो क्षेत्र था उस पर अनेक्सेशन प्रारंभ कर दिया, इन्वेड कर दिया और इस पर हमला कर दिया। और हमला करने के बाद धीरे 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 करके उन्होंने इस पूरे तिब्बत को कैप्चर कर लिया 1951 तक। यहां तक हमने आपको बता दिया है। चलिए यहां पे देख लेता हूं मैं कौन कौन आ गए यहाँ पे। अनिल, पिंटू, प्रियंका, लायक, अनमोल, अनिल, राहुल, सूरज। चलिए बहुत सारे लोग आ चुके हैं और आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर जरूर कर दीजिए, और क्योंकि ये इंडिया की बात है, इंडिया चाइना रिलेशन की बात है, इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन की बात है, हर एक घर को, हर एक व्यक्ति को, हर एक भारतीय को इन संबंधों के बारे में पता होना चाहिए कि आखिर उन्नीस सौ बासठ में इस चाइना के मन में ऐसा क्या आया कि उसने सीधे-सीधे क्या कर दिया, हमारे ऊपर हमला कर दिया। पृष्ठभूमि के लिए अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हुए हैं या पहली बार मेरे लेक्चर को देख रहे हैं तो इससे पिछला वाला लेक्चर आप जरूर देखें, वहां पर मैंने आपको चाइना, चाइनीज रेवोल्यूशन के बारे में बड़ा ही डिटेल से बताया है, आप उसको अच्छे से तैयार कर लीजिए। चलिए सबको गुड मॉर्निंग है मेरी तरफ से, बहुत ज्यादा स्वागत है आप सभी लोगों का। ठीक है, यहाँ पे देख लेता हूँ, सुनील है, रेखा है, जसवंत है, संजीव है, शंकर है, अंजलि, आलोक, ठीक है, प्रियंका शर्मा। चलिए तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं, लेकिन चाइना पर इन्वेड किया, चाइना पर उसने क्या किया, अधिकार कर लिया, लेकिन उसका मन नहीं भरा, क्योंकि किसी की जो पॉलिसी होती है, अगर विस्तारवाद की अगर पॉलिसी है तो फिर वो विस्तारवाद की पॉलिसी रहेगी, ये आपको पता ही है। अगर किसी व्यक्ति का मन ही ऐसा है कि मुझे इस प्रकार की पॉलिसी लेके आनी है तो फिर उसे कौन रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता। वहां तो इसकी तो पॉलिसी थी। तो अब इसका मन केवल तिब्बत से नहीं भरा, इसने तो कुछ और सोच रखा था। अब देखना वो ही आपको पता चलेगा। अब ये क्या कहता था कि ये जो तिब्बत है वो तो मेरा है, मैंने आपको बताया था ये तिब्बत को अपना बताता है, और उस समय पर भारत आजाद भी हो चुका था उन्नीस सौ उनचास में। इस तिब्बत से भारत की सीमा लगती थी, भारत इसका पड़ोसी था, लेकिन भारत ने बिल्कुल भी विरोध दर्ज नहीं करवाया। आखिर ऐसा क्यों हुआ, ये इतिहास के पन्नों में बहुत सा-, बहुत ज्यादा चीजें इसमें डिक्लेयर नहीं है।
ऐसा क्यों किया भारत ने? बहरहाल अभी तो केवल चाइना ने इस तिब्बत पर अधिकार किया है, आगे जाकर हमारे जो राजनीतिक हैं, हमारे जो राजनेता हैं, वो बड़ी भयंकर भयंकर भूल करते हैं, इससे तुम्हें आगे जाकर पता चलेगा। ओके, चलिए, ये तो कुछ और था, ये पूरा, ये आपको पूरा सिस्टम दिखाई दे रहा है। यहां पर मैंने आपको बताया था कि जो माओ थे, कौन किसकी बात कर रहा हूं मैं, माओ की बात कर रहा हूं, जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के पहले हेड थे उन्नीस सौ उनचास में, चाइना उन्हीं के कंट्रोल में था। उन्होंने एक नीति बनाई, द हैंड पॉलिसी। ये हैंड पॉलिसी होता है कि ये क्या है, एक तरह से पंजा है और फिर इसकी क्या है, ये सब उंगलियां हैं। एक बात याद रख, फिंगर पॉलिसी या हैंड पॉलिसी भी इसको कहते हैं। तो उन्होंने कहा कि ऐसा है, अभी तो हम क्या करेंगे, इस तिब्बत पर कब्जा करेंगे। क्या करेंगे, अभी तो उन्नीस सौ उनचास की बात है, अभी तो हमें हमारा जो पहला लक्ष्य है वो तो तिब्बत पर कब्जा करना है, लेकिन रुकेंगे यहां थोड़ी, यहां रुकेंगे नहीं, अभी तो हमें अपनी फिंगर पर भी कब्जा करना है। और फिंगर कौन कौन सी थी, यहां पर अक्साई चिन, उसी टाइम पर बता दिया था 1949 में। अगर उस समय पर हमारे भारतीय राजनेता, हमारे जो नीति निर्माता थे, अगर इस बात को थोड़ा सा समझते, अगर वो चाइना की अच्छी तरह से स्टडी करते तो चाइना की मंशा क्या थी, चाइना की सोच क्या थी, उस सोच को वो डिकोड कर सकते थे और पहले से ही इतने अच्छे इंतजाम करते कि चाइना उन्नीस सौ बासठ में हमारे ऊपर हमला ही नहीं कर पाता। लेकिन हमने नहीं सोचा। चलिए, इतिहास में वो चीज दर्ज है और इतिहास में हम एक बार हारे हैं, जीवन में अभी तक हम केवल एक बार हारे हैं, और वो भी अपनी गलतियों से, जो मैं अब अभी आपको बताऊंगा कि आखिर वो गलतियां क्या थी। ठीक है, बहुत सारी गलतियों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो ये कि ये फिंगर देखिए, ये तो हथेली बन गई, जो तिब्बत है क्या हथेली है, ये फिंगर हो गई जो अक्साई चिन वाला हिस्सा है, इधर वाला जो आपको दिखाई देगा यहां पर हिमाचल और उत्तराखंड वाला हिस्सा है, इसके अलावा नेपाल है, इसके बाद भूटान है और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश है। एक दो तीन चार पांच, इन क्षेत्रों पर भी हम क्या करेंगे, कब्जा करेंगे। ये चाइना की साम्राज्यवादी नीति थी। बात समझ में आई या नहीं आई, ये बात आपको समझ में आ जाएगी। चलिए, फिर भी हम क्या हुए, अनभिज्ञ होते रहे। आपको मैंने बताया, आपको क्रम बताया था 1949, यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं, 1949 में चाइना पर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, ठीक है, इस पार्टी का कब्जा हो गया। इसके बाद इसने 1951 तक तिब्बत पर कब्जा कर लिया और इसके बाद 1954 में भारत के साथ एक समझौता हो गया। क्या हुआ, भारत के साथ एक समझौता हो गया, क्योंकि भारत क्या था, पड़ोसी था। भारत क्या था, पड़ोसी था। और एक बात और तुम्हें बता दूं कि उन्नीस सौ उनचास में भले ही चाइना पर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की जो पार्टी है उसने कब्जा कर लिया था, लेकिन ये मान्यता के लिए दर दर भटक रहे थे, इन्हें कोई मान्यता नहीं दे रहा था।
ये देश तो हो गए थे लेकिन इन्हें कोई देश नहीं मान रहा था और देश मनवाने के लिए सबसे आग्रह कर रहे थे, अनुनय विनय कर रहे थे, क्योंकि भारत सबसे पड़ोस में था। वो ये चाहते थे कि भारत पहले मान्यता दे दे, भारत पहले मान्यता दे दे, तो भारत ने बिना किसी बार्गेनिंग किए इन्हें मान्यता दे दी थी, ठीक है। और आगे चलकर देखिए तिब्बत से संबंध में कितनी हमसे भूल होती गई है वो मैं अभी आपको बता रहा हूं। उन्नीस सौ चौवन में इन्होंने क्या किया, इस चाइना के साथ समझौता कर लिया। इस समझौते को आप यहां पे पंचशील के नाम से जानते होंगे। ओके, पंचशील जो समझौता है वह चाइना और इंडिया के बीच में हुआ था, 1954 में हुआ था। कभी भी ये प्रश्न आ सकता है और आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ लें, अच्छे से याद कर लें। ओके, चलिए, इसमें क्या था, इसमें क्या था कि 28 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को यह समझौता हुआ। तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू थे। चीन की तरफ से कौन थे? चाउ इन लाई। एक तो इतने नाम ही ऐसे होते हैं, चाउ पेई पी ची, ठीक है, चाउ मिन फाउ मिन, ऐसे नाक बंद करके या मुंह बंद करके कुछ भी बोल दो वो चाइनीज नाम बन जाता है, ठीक है, इस प्रकार के नाम है। अब यहां पर क्या हुआ उन्नीस सौ चौवन में, देखिए क्या हुआ। एक तो चाइना ने तिब्बत पर गैर कानूनी अधिकार किया, ठीक है, एक तो चाइना ने तिब्बत पर गैर कानूनी अधिकार किया और उन्नीस सौ चौवन में भारत ने यह मान लिया कि चाइना ने जो किया वो सही किया, चाइना ने जो किया वो सही किया, क्योंकि तिब्बत जो है वह चाइना का पार्ट है, चाइना का इंटीग्रेटेड पार्ट है, चाइना का अखंड हिस्सा है। और भारत मान्यता देता है कि चाइना पर जो, जो तिब्बत पर चाइना का जो कब्जा है वो वैध है, लीगल है। अब आप सोचिए, अब आप उस माइंडसेट को सोचिए, सोचिए कि जो तिब्बत है वो भारत की ओर उम्मीद भरी निगाहों से देख रहा होगा, लेकिन उस समय की कुछ परिस्थितियां भी ऐसी रही होंगी, ऐसा नहीं है, उन परिस्थितियों के बारे में कहीं और हम चर्चा करेंगे। खैर चलिए, हमें यहां पर बार्गेनिंग, बार्गेनिंग अगर हमने करी थी, अगर हमने यहां पर तिब्बत को इंटीग्रेटेड पार्ट माना था, तो हमें मैकमोहन रेखा को भी क्या मनवा लेना चाहिए था, चाइना पर मनवा लेना चाहिए था। लेकिन जैसे हमने मैकमोहन रेखा की बात करी तो चाइना ने कहा कि नहीं, इसको हम बाद में सुलटा लेंगे, ऐसा था चाइना। चलिए ओके, ये बात समझ में आ गई नहीं। अब देखिए उन्नीस सौ चौवन में हमने ये मान लिया कि ये जो तिब्बत है वो चाइना का हिस्सा है। साथ ही साथ हमने एक समझौता साइन किया, उसको पंचशील का सिद्धांत कहते हैं, और इसमें से पांच के पांच बिंदु यहां पर लिखे हुए हैं। एक दूसरे की प्रादेशिक अखंडता एवं प्रभुसत्ता का सम्मान करेंगे, याद रखो, respect each other and the territory integrity and the sovereignty. Okay, एक दूसरे के प्रादेशिक अखंडता, देखिए अखंडता, ओके, समझ में आएगी नहीं, यानी कभी हम तिब्बत का सपोर्ट नहीं करेंगे, ठीक है, कभी हम तिब्बत का सपोर्ट नहीं करेंगे। यहां पे हमने खुद कह दिया प्रादेशिक अखंडता। फिर दूसरा लिखा हुआ है एक दूसरे के विरुद्ध आक्रामक कार्रवाई नहीं करेंगे। दूसरा क्लॉज पढ़िए, पंचशील का दूसरा क्लॉज क्या है, यह कहता है एक दूसरे के विरुद्ध आक्रामक कार्रवाई नहीं करेंगे, not taking aggression action against each other, एक दूसरे पर, ठीक है, वॉर नहीं करेंगे, आक्रमण नहीं करेंगे। तीसरा देखिए, एक दूसरे के आंतरिक विषयों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, इंटरनल कोई भी मैटर हो हम उसमें इंटरफियर नहीं करेंगे। ओके, पांच चौथा इसमें समानता, परस्पर लाभ, एक दूसरे में समानता वाला व्यवहार करेंगे और ऐसा व्यवहार करेंगे जिससे एक दूसरे को लाभ हो, हानि नहीं हो, लाभ हो, ठीक है, पालन करेंगे, ठीक है, to the follow the policy of the equality and the mutual benefit and, ठीक है, ये वाला। इसके बाद शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, सह अस्तित्व है कि मैं, मैं भी जिंदा रहूं, आप भी जिंदा रहें, शांतिपूर्ण सह अस्तित्व, सह माने साथ साथ दोनों का एग्जिस्टेंस हो, वो वाली बात, ठीक है, बात समझ कि नहीं। शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की नीति में विश्वास रखेंगे, to believe in the policy of the peaceful coexistence. आप इनको याद कर लीजिए, ये जो पंचशील के सिद्धांत है उन्हें याद कर लीजिए। जो भी UPSC के एग्जाम देगा, जो यूपीपीसीएस के एग्जाम देगा, यूपीआरओ एआरओ या जो आंसर राइटिंग करेगा, आपको इंडियन फॉरेन पॉलिसी में इन सिद्धांतों को याद करना बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए आगे चलते हैं, यहीं से थोड़ा सा हम आगे चलेंगे। अब हुआ क्या, अब हुआ क्या 1956 से, बेटा याद रखना 1956 से लेकर उन्नीस सौ उनसठ तक बेटा बड़े ही त्रासदी का टाइम रहा। त्रासदी किसके लिए? त्रासदी हमारे लिए नहीं, त्रासदी तिब्बतियों के लिए। यह त्रासदी का कारण रहा क्योंकि चाइना की जो सेना है वो तिब्बतियों पर जुल्म करने लगी। अब तिब्बत जो क्या था, वो कभी स्वतंत्र रहा था, पूरी तरह से स्वतंत्र था, उसने चाइना के जो मिलिट्री पावर थी उसके विरुद्ध विद्रोह कर दिया। बात समझ आया कि नहीं? ये 1956 से नाइनटी, 1956 से 1949 में तिब्बत में इंसर्जेंसी आ गई, यहां पर विद्रोह हो गया, आंतरिक उथल-पुथल हो गई और सबने चीनी सेना के विरुद्ध भयंकर रूप से विद्रोह कर दिया। अब बताइए, विद्रोह करेंगे तो चाइना की सेना यहां पर आ गई और चाइना की सेना ने तिब्बतियों का, इन तिब्बतियों का जो बौद्ध तिब्बती थे उनका क्या किया, उनका कत्लेआम करना प्रारंभ कर दिया। इतनी बुरी तरह से कत्लेआम किया, न यहाँ पे बच्चे छोड़े, न बूढ़े छोड़े, न यहाँ पे महिलाओं को छोड़ा। महिला को तो उठा के ले जाते थे। और याद रखो, अगर किसी युद्ध में सबसे ज्यादा अगर किसी को त्रासदी का सामना करना पड़ता है तो वो महिला ही है। महिलाओं के सबसे ज्यादा ब्रूटल बलात्कार किए जाते हैं जब भी युद्ध होता है, चाहे मध्यकाल में देख लीजिए, चाहे प्राचीन काल में देख लीजिए, वहां पर महिलाओं के साथ हमेशा अत्याचार होता है। अब भी तुमने देखा होगा आईएसआईएस, आईएसआईएस ने जब इराक और सीरिया पर हम कब्जा करना प्रारंभ किया था तो वहां पे एक यजीदी समुदाय होता था। यजीदी समुदाय की महिलाओं को जबरदस्ती ले, ले जाया गया और उन्हें सेक्स स्लेव बना दिया गया, उन्हें सेक्स दासी बना के उनके आईएसआईएस के लड़ाकों के लिए रखा गया। तो उनके साथ बहुत ही खतरनाक रूप से उनके साथ गलत व्यवहार किया जाता है महिलाओं के साथ। तो यहां भी ऐसा हुआ। अब क्या हुआ कि जब ब्रूटली इनका मर्डर हो रहा था तो इनके एक नेता थे जिनका नाम दलाई लामा है। इनका नाम क्या है? दलाई लामा। लामा माने क्या होता है? गुरु। इनको जीवित ईश्वर की संज्ञा दी जाती है। इनको क्या कहा जाता है? जीवित ईश्वर कहा जाता है। और बौद्धों में इनका बड़ा ही ज्यादा महत्व है। ये जो बताते हैं उनको माना जाता है। और सोचो, जब मैं कह रहा हूं जीवित ईश्वर कहा जाता है तो इनकी जो एक बात है, ठीक है, वो बिल्कुल मानने योग्य होती है और लोग अपनी श्रद्धा से, अपने मन से मानते हैं, ठीक है। आज भी तिब्बत के लोग, मैं आज बता रहा हूं 2021 में तिब्बत के लोगों का जो समर्पण है, तिब्बत के लोग जिनको मानते हैं वो दलाई लामा है, ना कि चाइना की सरकार। इस तिब्बत पर, ठीक है, इस तिब्बत पर भले ही, ठीक है, तिब्बत पर भले ही कब्जा कर रखा है चीन ने, लेकिन तिब्बतियों का दिल आज भी दलाई लामा के लिए धड़कता है। दलाई लामा जो कुछ बोल देते हैं उसको तिब्बती मानते हैं, ठीक है, इनके बात को आदेश की तरह मानते हैं। ओके, चलिए यहां पे याद रखो, किसी काम के नहीं है आपकी टेली को, अच्छा <laughs> कोई काम के नहीं है तो बेटा मेरे पास कॉल कर लेना, ऐसी कोई बात नहीं है। शीतल चौधरी टेंशन मत लो, ठीक है। चलो आइए, ठीक है, मेरे पास कॉल कर लेना। मैं देखो ये वाला मेरा टेलीग्राम है, टेलीग्राम पे नंबर दे रखा होता है, उस पे नंबर पे कॉल कर लीजिए, मैं आपको बता दूंगा। ओके, तो सब काम के हैं, कोई बात नहीं, कभी कभी उनके पास भी प्रेशर होता है, ठीक है। चलिए अब ये मैं जो बता रहा हूं समझिए यहां पर कि ये जो क्या है दलाई लामा, अब इन्होंने देखा कि उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ में ब्रूटल मर्डर हो रहे थे, ब्रूटल मर्डर हो रहे थे, तो ये दलाई लामा ने क्या कहा कि अगर मुझे, मैं जिंदा रहूंगा तभी तो विकास कर पाऊंगा, तभी तो इन सारे लोगों को बचा पाऊंगा। तो अपने कुछ अनुयायियों को लेकर, अनुयायियों को लेकर कहां आ गए, हमारे हिंदुस्तान में आ गए। और हिंदुस्तान में एक स्थान है उसका नाम है हिमाचल प्रदेश। उसका नाम क्या है, हिमाचल प्रदेश। और तिब्बत से लगा हुआ जो क्षेत्र है उसका नाम है धर्मशाला, ठीक है, इस धर्मशाला में आ गए। इसका मतलब क्या हुआ, इन्होंने निर्वासित हो गए, ये निर्वासित होकर यानी तिब्बत से भागकर वह धर्मशाला में इन्होंने पनाह ले ली और भारत ने इनको शरण दी, ठीक है, भारत ने इनको शरण दी। कब की बात है, 1959 में। याद करो, थोड़ा सा पीछे चलो, अभी हमने उन्नीस सौ चौवन में एक समझौता किया था, एक दूसरे के आंतरिक झगड़ों में हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ठीक है। चाइना ने कहा अरे ये क्या किया तुमने, ऐसा है दलाई लामा को बाहर भेजो, मेरे पास भेजो, मैं इसे पकड़ूंगा, गिरफ्तार करूंगा। भारत ने कहा नहीं भैया, बात क्या है कि हमारा तो शुरुआत से सिद्धांत है, अगर कोई भी हमारे यहां पे शरण लेने आता है तो हमारे यहां की आदत है कि हम उसे शरण देते ही देते हैं। हमने दुनिया को शरण दी है, हमें नुकसान हुआ फिर भी हमने शरण दी है, विदेशियों को शरण दी, दार्शनिकों को शरण दी, ठीक है, वैज्ञानिकों को शरण दी, सबको हमने शरण दी, हमारा इतिहास रहा है। लेकिन हम आपसे एक वादा कर रहे हैं, भारतीयों ने या भारत के जो उस समय पर प्रधानमंत्री थे उन्होंने वादा किया कि देखिए हमने इनको शरण दी है, लेकिन वह हिंदुस्तान की जमीन का प्रयोग चाइना के विरुद्ध नहीं करेंगे, चाइना के विरुद्ध नहीं करेंगे, कोई भी यहां से आकर राजनीतिक आंदोलन चाइना के विरुद्ध नहीं चलाएंगे। बात समझ आ गई नहीं, कितनी बड़ी बड़ी चीज हो गई है।
बात समझ नहीं? कितनी बड़ी चीज हो गई है कि हमने इनको शरण दी और शरण के बाद हमने चाइना से कह दिया कि ऐसा है कि यह भारत में आ गए, ये तो भारत में बस रहेंगे, लेकिन यह चाइना के विरुद्ध कोई भी षड्यंत्र नहीं कर सकते, यह चाइना के विरुद्ध कोई भी राजनीतिक आंदोलन नहीं कर सकते, यहां पर आकर वह तिब्बत की स्वतंत्रता की मांग नहीं कर सकते। पूरी तरह से हमने इनको बाउंड कर दिया कि केवल ये रहेंगे। हमने चाइना को पूरी तरह से सेटिस्फाई करने की कोशिश करी, लेकिन चाइना है वो अंदर ही अंदर एक कहते हैं खार खाए बैठा था। वो अंदर अंदर ये सोच रहा था, अरे भारत की औकात कैसे हो गई, ये भारत जैसा देश, ये इतनी औकात होगी कि मेरी बात नहीं मानना है। तो वो अंदर ही अंदर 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 जल रहा था, जल रहा था, भुन रहा था और सोच रहा था कि कैसे भारत को सबक सिखाया जाए 1959 से। उसी समय अगर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां, जो हमारे राजनीतिज्ञ थे, जो हमारे प्रशासनिक अधिकारी थे, अगर वो थोड़ा सा भी चाइना के स्टडी करते तो शायद ये समझ जाते कि चाइना के मन में क्या चल रहा है और वह उन्नीस सौ बासठ का युद्ध भी कर सकता है। इसके बारे में थोड़ा सा तो हमें पता होना चाहिए था। है सर आपने ये तो नहीं पढ़ाया था, हैं? <laughs> अभी तो बहुत सारी चीज पढ़ाऊंगा तो मैं, नहीं नहीं कोई टेंशन की बात नहीं है, हैं? बात समझ कि नहीं? हाँ तो सब जगह पाए जाते हैं तो चलता रहता है। ओके चलिए, बात यहां पर समझ में आई या नहीं आई जो हमने यहां पर बता दी। चलिए अब क्या हुआ आगे चलकर, उन्नीस सौ उनसठ से चाइना क्या था, चिढ़ा हुआ बैठा था। वो सोच रहा था किस तरह से भारत को सबक सिखाया जाए। क्या सोच रहा था, भारत को सबक सिखाया जाए। और फिर आ गई वो घड़ी उन्नीस सौ बासठ की, जिस भारत ने कभी भी, ठीक है याद रखना, भारत आजाद हुआ, कब आजाद हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस में। उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद होने के बाद वो चाहता तो अपनी जो सैनिक क्षमता को बढ़ा सकता था, लेकिन भारत ने कहा कोई मेरे ऊपर हमला क्यों करेगा और मुझे किसी के ऊपर हमला नहीं करना है, तो मैं अपने सैनिक क्षमता को क्यों बढ़ाऊं। ठीक है, हमारे यहां पर बहुत सारी पॉलिसी ऐसी आई, वहां पे बताया गया कि ऐसा है कि हमारे जो थल सेना अध्यक्ष थे उन्होंने बहुत सारी चीजें बताई कि ऐसा है कि इस इस तरह से हमारी सेना काफी दुनिया की नंबर वन सेना हो जाएगी। तो जवाहरलाल नेहरू जी थे, वो पता बड़े ज्यादा आदर्श व्यक्ति थे, ऐसा नहीं कि उनकी जो सोच खराब थी, लेकिन परिस्थितियां थी और कुछ उनका एक अपना व्यक्तित्व था, उसी हिसाब से वो सोचा करते थे। ठीक है, उन्होंने कहा कि सेना का क्या करूंगा मैं, इतनी सेना का क्या होगा, इतनी सेना का मैं जो मैं रुपया खर्च करूंगा, अगर उतना ही मैं अपने देश के डेवलपमेंट में लगा दूं तो देश का विकास होगा। उनकी सोच गलत नहीं थी, लेकिन उनका जो माइंडसेट जो पड़ोसियों के प्रति था वो बहुत गलत था। वह चाइना से पंचशील का सिद्धांत जब उन्होंने साइन कर दिया तो चाइना से बिल्कुल ज्यादा वो क्या हो गए, लापरवाह हो गए, बेपरवाह हो गए कि अब चाइना हमसे कुछ नहीं कहेगा। जबकि उसी टाइम पर यहां पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी थे उन्नीस सौ चौवन में। उन्नीस सौ चौवन में उन्होंने कहा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू इस पंचशील के सिद्धांत को बहुत ज्यादा सीरियस ले रहे हैं, जबकि चाइना इसको सीरियस कभी नहीं लेगा।
ठीक है, याद करो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जैसे व्यक्ति यहाँ पर थे, उन्हें पता थी कि फॉरेन पॉलिसी के बारे में, वो बाहर पढ़ के आए तो उन्हें पता थी कि चाइना क्या सोच रहा होगा। उसी समय आचार्य कृपलानी, आचार्य कृपलानी का नाम आपने सुना होगा, उन्होंने कहा ये जो पंचशील का सिद्धांत है ये सिन है, ये पाप है, और देखना कभी चाइना इसका पालन नहीं करेगा। लेकिन नेहरू जी बिल्कुल आश्वस्त थे कि नहीं, चाइना कभी भी नहीं तोड़ेगा इस वाले उस आ, जो हमने यहाँ पर एग्रीमेंट किया है कभी नहीं तोड़ेगा, क्योंकि मैं भी थोड़ी कम्युनिस्ट विचारधारा का हूँ, चाइना की पार्टी भी कम्युनिस्ट विचारधारा की है, हमने चाइना को मान्यता दी है, हमने तिब्बत पर उसके अधिकार को लीगल ठहराया है, आखिर चाइना हमारे ऊपर हमला कैसे कर सकता है? यह लड़ाई वास्तव में सोच की थी। भारत अगर ये सोचता कि चाइना हमारे ऊपर हमला कर सकता है तो चाइना की औकात नहीं थी हमें हराने की या हमसे आँखें आँखें मिलाने की, क्योंकि उस टाइम पर भी चाइना जनरली अभी उभर रहा था, चाइना का कोई वैसे वास्तविक रूप से बहुत ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ था, उसकी सेना बहुत ज्यादा ताकतवर नहीं थी। चाइना की सेना से जो एयरफोर्स थे, एयरफोर्स से ज्यादा ताकतवर तो हमारी एयरफोर्स थी उस टाइम पर उन्नीस सौ बासठ में देखोगे तो, ठीक है, कुछ ऐसा कुछ हुआ था। खैर चलिए यहाँ पर थोड़ा सा समझ लेते हैं। 1962, 1962 में बहरहाल क्या हुआ उस समय पर, कितना इनसीरियस थे हमारे यहाँ के लोग, इससे पता चलेगा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जब उन्नीस सौ बासठ में इस चीन ने हमला कर दिया, ये कहाँ थे भाई साहब? ये नेपाल में थे। ये कौन थे? ये नेपाल में थे। नेपाल से जाकर ये युद्ध की घोषणा कर रहे हैं कि हाँ चाइना ने हमला, किसी पत्रकार ने पूछा उनसे कि ऐसा है चाइना ने हमला कर दिया, अब क्या करोगे? उसने कहा हम भी, उन्होंने कहा हम भी उत्तर देंगे। कहां थे? नेपाल थे। इसी से आपको इन सीरियस जो सिचुएशन की आपको पता चल जाएगी कि भारत ने बिल्कुल नहीं सोचा था। भारत की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ सो रही थी शायद, उन्हें पता ही नहीं चल रहा था कि चाइना आखिर वो कर क्या रहा है, वरना इस समय पर ऐसी दुविधा भरी समय पर कोई विदेशी यात्रा थोड़ी करता है। इसके अलावा और मैं तुम्हें बताऊँ, एक और व्यक्ति थे, उनका नाम था, ये यहाँ पर दिखाई दे रहा आपको, बी के कृष्ण मेनन। ये B K Krishna Menon defence minister थे और ये भी बाहर घूम रहे थे, छुट्टियों पे थे। ठीक है, कौन थे? डिफेंस मिनिस्टर थे और छुट्टियों पर घूमा घूम रहे थे। इसी से आपको पता चल जाएगा हम कितने उस समय पर इनसीरियस थे। बात समझ में आएगी नहीं? चलिए खैर उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के कुछ यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ, वो याद रखें तो आपको शायद पता रहेगा। थोड़ा मैं बड़ा करके दिखा दे रहा हूँ इसको, जिससे कि आपको पता रहे, ठीक है, जिससे कि आपको ये पता रहे, उनको थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक है। Chairman of the Chinese Communist Party, यहाँ पर ध्यान रखना कौन थे, ये थे माओ जेडांग, ओके। उसी समय पर 1962 की बात आ रहा हूँ। और भारत के प्रेसिडेंट कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ओके। पहली बात तो याद रखना कि जो चाइना के वो कौन थे? माओ जेडांग थे। और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन थे? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। कब की बात कर रहा हूँ मैं? उन्नीस सौ बासठ की बात कर रहा हूँ, याद रखना।
ठीक है। उसके बाद क्या थे, अब प्रेसिडेंट ऑफ चाइना, ठीक है, प्रेसिडेंट ऑफ चाइना जो है वो कौन थे, लियो साउकी, ओके। और प्राइम मिनिस्टर कौन थे, जवाहरलाल नेहरू, ओके, यहां पर ये जरूर याद रखना। इसके बाद थे जाओ इन लाई, ये प्रीमियर ऑफ चाइना थे, यानी जो जनरल वगैरह होते हैं। और भारत में कौन थे उस टाइम पे, जनरल प्राणनाथ थापर। समझ में आया कि नहीं? ये बहुत सारी इंफॉर्मेशन इसमें मैंने यहां पे दे रखी है और उन इंफॉर्मेशन को आप देख लीजिए। खैर मैं अभी आपको बता दे रहा हूं थोड़ा सा इंडिया और उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बारे में। अब उन्नीस सौ बासठ के युद्ध हो गया और उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चाइना ने हमारे बहुत सारे क्षेत्र पर हमला कर दिया। पहला तो लद्दाख वाला जो क्षेत्र था, देखता हूं मैं इधर है कि नहीं, चलो ये नहीं है यहां पर। पहले तो लद्दाख वाला क्षेत्र मैं शुरुआत में आपको दिखाया भी था, लद्दाख वाले क्षेत्र पर हमला कर दिया, ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने अरुणाचल प्रदेश वाले क्षेत्र पर हमला कर दिया और उत्तराखंड और हिमाचल वाले क्षेत्र पर अधिकार हमला कर दिया। अचानक हमला किया। अब अचानक हमला किया तो हमारे पास रेस्पॉन्ड करने के लिए समय नहीं था। अब मैं आपको कुछ कुछ चीजें बता रहा हूं कि आखिर ऐसा क्या हुआ, उन्नीस सौ बासठ में हार क्यों गए, आपको थोड़ा सा पता चल जाएगा। पहले तो मैंने यही बताया आपको कि हमारी सरकार बहुत ज्यादा, यानी उसको पता ही नहीं था, हमारी जो इंटेलिजेंसी एजेंसियां थी वो फेलर कर गई थी पूरी तरह से, उन्होंने बताया ही नहीं था कि वहां पर चाइना हमला कर सकता है। हमारे जो प्रधानमंत्री थे वो नेपाल में टहल रहे थे, हमारे जो गृह मंत्री थे वो भी बाहर टहल रहे थे, अपनी छुट्टियों में टहल रहे थे। बात समझ में आई कि नहीं? और वहां पर हमने बहुत ज्यादा फौज भी नहीं लगा रखी थी तिब्बत पर, तो हमने बहुत सारी सेना भी नहीं लगा रख-, लगा रखी थी। अब सेना नहीं लगा रखी थी तो बहुत कम सैनिक थे और चाइना के भयंकर ट्रूप आए थे। साथ ही साथ भारत एक और बात मानता था, भारत के दिमाग में एक और बात थी कि हिमालय की दुर्गम चट्टानों को, दुर्गम पहाड़ियों को कोई पार नहीं कर सकता, भारत पर उत्तर से तो हमला ही नहीं हो सकता। यह भी भारत के मन में पूर्वाग्रह बैठा हुआ था। समझ में आ गई? अब और तुम्हें और चीज बताऊं, उस टाइम में, अ, जो सैनिकों के हाल बता रहा हूं, हमारे पास पता है बंदूकें नहीं थी, एक एक व्यक्ति को केवल 50-50 कारतूस मिला करते थे। 50-50 कारतूस तो आपको पता है कि हम यहां पर जो शादियां होती हैं उसमें उड़ा देते। <clears throat> हमारे बॉर्डर पे लोगों के पास क्या थी कि 50-50 तो कारतूस थे। आपने देखा होगा वो बंदूक होती है, बंदूक के सामने एक तलवार सी लगी रहती है, ठीक है, एक सामने लगी रहती है ऐसे करके, ठीक है, आपने देखा होगा, उससे हमारे सैनिक लड़ रहे थे। साथ ही साथ एक बात और बताऊं, साथ साथ हमारे सैनिकों के पास बेहतरीन जूते तक नहीं थे, हमारे सैनिकों के पास बेहतरीन जूते नहीं थे। आप ये समझिए, हाइपोथर्मिया नाम के इनको रोग हो गया था। हमारे सैनिकों को एक रोग होता है हाइपोथर्मिया, याद रखना। कौन से रोग की बात कर रहा हूं मैं? हाइपोथर्मिया, यहां पे लिख दे रहा हूं मैं तो आपको याद रहेगा, हाइपोथर्मिया।
हाइपोथर्मिया क्या होता है? ठंडे प्रदेशों में एक रोग हो जाता है हाइपोथर्मिया, और हाइपोथर्मिया में हमें ठंड लगती है और ठंड लगने के बाद हमारे हाथ कार्य करना बंद कर देते हैं, फिर हमारे पैर कार्य करना बंद कर देते हैं, दिमाग कार्य करना बंद कर देता है और व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। हाइपोथर्मिया हो गया था, कपड़े अच्छे नहीं थे, यहां तक कि पैरों के जो जूते थे वो भी कैसे थे, वो भी जनरली जो ऐसे जूते जो दुकान पे बिकते हैं वो थे, और जो तिब्बत की कड़कड़ाती ठंड के लिए काफी नहीं थे। जैसे मैं आपको ठंड की प्रदेश की बात बता रहा हूं कि अगर आपके पास कोई अच्छा सा कवच नहीं है, ठीक है, अच्छा सा अगर आपके पास कोई कपड़ा नहीं है और आपकी उंगली अगर उस आपने हाथ में कोई ग्लव्स पहन रखा है वो फट गया है और उससे उंगली बाहर निकल गई है, ठीक है, टेम्परेचर माइनस थर्टी डिग्री सेंटीग्रेड है, तो ये उंगली क्या होगी, हाइपोथर्मिया का शिकार हो जाएगी, सुन्न हो जाएगी, कट कर गिर जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। ऐसी कंडीशन हुई थी वहां पर। बात समझ कि नहीं? ऐसी कंडीशन यहां पर हुई थी हमारे सैनिकों की। हमारे सैनिकों के पास असलाह नहीं था, हमारे सैनिकों के पास कपड़ा नहीं था, हमारे सैनिकों के पास टेंट तक नहीं थे जिसमें वो रात में सो सके। <clears throat> ये तो ये साथ साथ रसद सामग्री भी नहीं थी जिसको वो खा सके। और लड़ेंगे कैसे जब इनके पास खाने के लिए कुछ है नहीं, लड़ने के लिए कारतूस है नहीं, ठीक है, पहनने के लिए कपड़े हैं नहीं, ठीक है, जूते इनके पास अच्छे कोटि के नहीं है, ठीक है, सोने के लिए आ, या कुछ देर आराम करने के लिए इनके पास टेंट अच्छे नहीं है, तो आप क्या सोच रहे हो कि ऐसी सेना किसी से लड़ेगी और वो जीतेगी? तो हम बुरी तरह से हार गए, हम इस युद्ध में बुरी तरह से हार गए और भारत ने एक बहुत बड़ा जो हिस्सा है वो चाइना के हाथों गंवा दिया। बहुत बड़ा हिस्सा हमने क्या किया, चाइना के हाथों गंवा दिया। मैं आपको उस हिस्से के बारे में अभी आपको बताऊंगा, ठीक है, दिखाऊंगा अभी उसको कौन कौन सा हिस्सा है वो। ये मैंने आपको एक बार शुरुआत में ही बताया था, ये सब हिस्सा हमने क्या कर दिया, गवा दिया, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ के टाइम की बात है, उन्नीस सौ बासठ में हमने ये खो दिया जिसको हम आज अक्साई चिन कहते हैं। ये हमने उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में जी खोया है, ओके। उन्नीस सौ बासठ में इसने चाइना ने कब्जा कर लिया और उस समय, ठीक है, चाइना ने हमला किया, चाइना ने भारत को हरा दिया और अपने आप ही पीछे हट गया, लेकिन इससे पीछे नहीं हटा। एक रेखा आई उन्नीस सौ बासठ में जिसे हम एल ए सी कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, L A C, line of actual control. इसको हम क्या कहते हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ये उन्नीस सौ बासठ में अस्तित्व में आई है, याद रखना। That is not a original line. International line की अगर मैं बात करूं, इंटरनेशनल लाइन तो बेटा ये है, याद रखना, that is the international line but is the temporary line.
ठीक, it is a cease fire line. ये सीज फायर लाइन है, जब युद्ध बंद हो जाता है, यानी चीन की सेना यहां थी, हमारी सेना यहां थी, और यहां पर एक बाउंड्री का निर्माण हो गया। ठीक है, चाइना यहां से पीछे नहीं हटा, उसने अक्साई चीन पर हमला कर लिया, उन्हें माओ की बात को सिद्ध कर दिया। माओ ने उन्नीस सौ उनचास में कहा था हम हथेली के बाद फिंगर लेंगे, तो उन्होंने एक फिंगर को यहां पर जबरन कब्जा कर लिया। ठीक है, इसी को हम अक्साई चीन वाला क्षेत्र कहते हैं। ये बहुत बड़ा क्षेत्र है, ठीक है, लगभग लगभग चालीस पचास हजार किलोमीटर स्क्वायर का क्षेत्र है, ये छोटा मोटा क्षेत्र नहीं है। खैर, यहां पर एलएसी का निर्माण हो गया, यहां पर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का निर्माण हो गया। आज हमारा जो शासन है वो केवल यहां से लेकर यहां तक है। ये भी बताऊंगा, ये एलओसी है, याद रखना, ये लाइन ऑफ कंट्रोल है, ये पाकिस्तान के साथ है। ये एलएसी है जो किसके साथ है, यहां पर जो आपको दिखाई दे रहा है ये चाइना के साथ है। अब यहां तो मैंने इतनी चीज बता दी, ये तो केवल क्या है, लद्दाख और लेह का हिस्सा है। इसके अलावा यहां पर भी ये दो आपको रेड पॉइंट दिखाई दे रहे होंगे, बारह होती दर्रा है यहां पर, क्या बारह होती दर्रा, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, इसके 2000 किलोमीटर यानी इतने क्षेत्र पर कब्जा तो नहीं किया, लेकिन कुछ क्षेत्र पर कब्जा कर लिया है चाइना ने। इस पर कुछ क्षेत्र ने कब्जा कर लिया। इंडिया यूएनओ में अक्साई चीन का मैटर क्यों नहीं उठाता, अक्साई चीन का रीजन है वो हम बताएंगे। ऐसा कुछ नहीं था, जूते सर <laughs> ओनली सेना की कमी थी, नहीं जूते भी थे, आप पता करना इस चीज को, ठीक है अनिल कुमार, खूब अच्छे से याद करना, पढ़ना कि बहुत अच्छी तरह से स्टडी करके आता हूँ, मैं पढ़ा, पढ़ाने आता हूँ। तो जूतों तक की कमी थी, हमारे पास जूते तक अच्छे नहीं थे, क्वालिटी फुल जूते नहीं थे जो पर्वतीय क्षेत्रों पर लड़ने के लिए थे। हमने, हमारे पास तो पता पर्वतीय क्षेत्रों में हम डिवीजन भी नहीं थी, हमारे पास असलाह नहीं थे, बहुत सारी चीज नहीं थी, ठीक है। अब इंडिया क्यों नहीं उठाता, उसके पीछे भी रीजन है, क्योंकि हमने कहा था बायलैटरल इश्यू है ये, हम कहते हैं द्विपक्षीय मुद्दे हैं और हम कहते हैं कि ये हमारा है, ठीक है, समझना इस बात को, हम कहते हैं कि ये हमारा है। और दूसरा क्या है, चाइना कहता है कि ये हमारा है। दूसरी बात क्या है, आपको पता है जो यूएनओ की यूएनएससी होती है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी जो काउंसिल होती है, उसका चाइना परमानेंट मेंबर है। अब बताइए परमानेंट मेंबर है तो हम तो परमानेंट मेंबर नहीं है ना, तो परमानेंट मेंबर नहीं है तो चाइना उस पर हर किसी प्रस्ताव पर वीटो कर देता है, इसलिए हम बहुत सारी बातें नहीं उठा पाते हैं। ओके, चलिए, इसके अलावा ये दो चीज हो गई। तीसरा क्या है, यहां पर भी उसने कुछ क्षेत्र पर कब्जा कर लिया। ओके, जो अरुणाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्र पर कब्जा है और पूरे अरुणाचल प्रदेश पर वो अपना कब्जा दबाता है। उन्नीस सौ बासठ की ये बात है, ठीक है। अब बताओ, अब हमारे राष्ट्रवाद को कितना बड़ा धक्का लगा होगा, आप ये सोच सकते हैं। यहां पर आप दो महत्वपूर्ण चेहरों को देख सकते हैं उन्नीस सौ बासठ के। उन्नीस सौ बासठ के दो महत्वपूर्ण चेहरे जो कभी-कभी तो गुस्सा भी आती है, लेकिन कभी-कभी ऐसा लगता है कि चलो ठीक है। ये है भाई साहब कृष्णा मेनन, यही थे होम मिनिस्टर, देख लो इनकी शकल सूरत।
ये है हमारे कौन? ये है उस समय में तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये कृष्णा मेनन वो है जिनके समय पर जीप घोटाला हुआ था, याद रखना ये वही है, ठीक है। इन्हें कोई मतलब नहीं होता था कि हमारी सेना क्या कर रही है, हमारी सेना कुछ नहीं कर रही है, इन्हें कोई कुछ नहीं मतलब होता था। इतने महान आदमी रहे हैं ये कृष्णा मेनन। ओके, इन दोनों के बीच में काफी अच्छी अंडरस्टैंडिंग थी, इनको आप जान सकते हो उन्नीस सौ बासठ में। अब उन्नीस सौ बासठ के युद्ध को, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ के युद्ध को क्या हुआ, चाइना से हम हार गए। अब इसका जो प्रभाव, इनका जो गहरा प्रभाव इनके ऊपर पड़ा, नेहरू जी के ऊपर। अब नेहरू पर क्वेश्चन मार्क खड़ा हो गया, ठीक है। हर कोई पता जैसी संसद में जाए करें, बहुत सारे लोगों ने इनसे सवाल करना शुरू कर दिया, जिसमें आचार्य कृपलानी प्रमुख थे। इनसे सवाल करने लग गया, हमने पहले ही कहा था, कहते हैं ना, हमने पहले ही कहा था हिंदी चीनी भाई भाई कुछ नहीं होता ये, आपने क्यों गौर नहीं किया, क्यों आपने इतने क्षेत्रों को गवा दिया, ठीक है, क्योंकि ये भी ये सोच नहीं पाए थे, इनकी अपनी बुद्धि, अपनी सोच थी उस टाइम पर। लेकिन इनसे बहुत ज्यादा सवाल पूछे गए। ये कहा जाता है इतने डिप्रेशन में चले गए थे कि उन्नीस सौ चौसठ में इनकी हार्ट अटैक से मृत्यु हो गई थी, इसी चाइना युद्ध के, ठीक है, परिणाम स्वरूप, ठीक है। और उसके बाद कौन आ गए थे, आपको पता है, लाल बहादुर शास्त्री का प्रादुर्भाव हो गया था उन्नीस सौ बासठ में। बहरहाल जो हुआ उन्नीस सौ बासठ के बाद कश्मीर की कुछ ये स्थिति हो गई थी, ठीक है। उन्नीस सौ बासठ के बाद यहां पर तो यहां पर तो पहले ही क्या था, ये इतना बड़ा जो क्षेत्र था यहां से लेकर यहां तक, इस क्षेत्र पर तो पहले ही पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा था। पाकिस्तान के युद्ध के समय में मैं इसको बताऊंगा, इसको हम पीओके कहते हैं, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, पीओके कहते हैं, पीओके। अब इसके बाद हमारे पास से इतना हिस्सा और चला गया, यहां से मैं ये हिस्सा बता रहा हूं, ये वाला, ये वाला हिस्सा और चला गया, ये एलएसी हो गया। ओके, चलिए इतना। अब देखो पाकिस्तान क्या था, पाकिस्तान तो हमारे पहले ही विरुद्ध में था, पाकिस्तान तो कभी नहीं चाहता था भारत का विकास हो। अब उसने क्या किया, उसने देखा कि उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने भारत को हरा दिया, ठीक है। तो एक नियम है कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त, तो भारत का दुश्मन एक तो ये था पाकिस्तान था, और भारत का दुश्मन कौन है, चीन। तो इस पाकिस्तान ने, जो इसको पाकिस्तान तो आपको यहां पर दिखाई दे रहा, पाकिस्तान एक चाल चली चाइना को अपने पक्ष में करने के लिए चाल चली उन्नीस सौ तिरसठ में। कब की बात कर रहा हूं मैं, उन्नीस सौ तिरसठ में। ये वाला जो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है, याद रखना, ये वाला जो क्षेत्र, ये वाला जो क्षेत्र जो आपको दिखाई दे रहा है, ये, ये उन्नीस सौ तिरसठ में किसको, चाइना को सौंप दिया, किसने, पाकिस्तान ने। उन्नीस सौ तिरसठ में ये वाला जो क्षेत्र था चाइना को सौंप दिया, क्योंकि चाइना के साथ क्या था, वो बेहतर रिलेशन बनाना चाहता था और अपनी जमीन को दे दिया चाइना को, ठीक है। गुंजा गिलगिट भी कहते हैं इसको, ठीक है, और इसको सासगम वैली भी कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, सासगम घाटी।
इसको हम क्या कहते हैं? सासगम घाटी, याद रखना। ओके, चलिए अब ये वाला क्षेत्र भी किसके पास पहुंच गया? चाइना के पास। अब चाइना पर ये सब कब कंट्रोल में है, ये यहां से लेकर यहां तक ये पूरा कंट्रोल चाइना का ही होता है। चाइना अपने मैप में इस सारी जगह को दिखाता है। बात समझ आएगी नहीं? जबकि हम क्लेम करते हैं चाइना पर, ये हमारा है, ये भी हमारा है और एक दिन हम इसको लेकर रहेंगे। तो ये वाली स्थिति है, वो बात समझ लीजिए, ठीक है। का सरदार जी फर्स्ट पीएम होते हैं? हाँ बिल्कुल, सरदार जी की अभी मैं जब इंडिया पाकिस्तान वाले तो पढ़ाऊंगा, लेकिन एक बात याद करना, सरदार जी क्या करते? सरदार जी 1950 में तो सरदार जी की डेथ हो गई थी। अब कहोगे तो सरदार जी बताना क्या करते हैं? <laughs> वो तो दो साल तक 1948 और उन्नीस सौ उनचास तक ये थे। इस कारण हमारे देश के बेटा टुकड़े नहीं हुए। अगर सरदार जी नहीं होते ना तो हमारे देश में पता है यहां से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक जाते ना, पचास वीजा लेने पड़ते तुम्हें, अलग अलग देशों में जाने पड़ता। ओके, तो वो होते तो भी क्या करते, वो तो उस समय पर उनकी तो डेथ हो गई थी। खैर चलिए, उन्नीस सौ बासठ के युद्ध को हम बहरहाल हार गए, हमने बहुत सारे क्षेत्र को खो दिया और भारत की छवि को गहरा धक्का लगा। पूरी दुनिया में गया कि अरे भारत को हराना तो बड़ा आसान है, भारत के पास तो कुछ है ही नहीं, ठीक है, भारत के पास तो कुछ है ही नहीं। और यही रीजन है कि उन्नीस सौ बासठ में चाइना ने युद्ध किया, उसके बाद इसकी हिम्मत पड़ गई पाकिस्तान की। उसने कहा यार चाइना तो बड़ा, चाइना ने इसको हरा दिया, ठीक है, चाइना के पास तो ज्यादा आधुनिक हथियार नहीं है, मेरे पास तो आधुनिक हथियार हैं, मेरे पास तो यूएसए के पैटन टैंक हैं, मेरे पास तो हवाई जहाज उच्च क्वालिटी के हैं इंडिया से, मैं क्यों नहीं हरा सकता। तो इसने भी उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पर हमला कर दिया। लेकिन इंडिया पाकिस्तान के जब रिलेशन पढ़ाऊंगा, बॉर्डर पढ़ाऊंगा, उस टाइम पर मैं आपको ये सारी चीजें बताऊंगा, ठीक है। अभी केवल चाइना की बात चल रही है, तो अभी हम केवल चाइना की ही बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब क्या हुआ, अब हुआ एक और उन्नीस सौ बासठ के बाद तिरसठ गुजरा, चौसठ गुजरा, पैंसठ गुजरा। पैंसठ में हम इंडिया पाकिस्तान का युद्ध हुआ और जिसमें भारत की महत्वपूर्ण विजय प्राप्त हुई। भारत के पास हथियार बहुत कम थे, अगर पाकिस्तान से तुलना की जाए, दोनों के हथियारों की तुलना की जाए तो पाकिस्तान के पास हमसे बेहतर क्वालिटी के हथियार थे। हमारे पास बख्तरबंद गाड़ियां थी जिसमें एक तोप लगी रहती थी, क्योंकि छोटी सी जो होता था वो, अब मुझे पता नहीं उसको क्या कहते हैं, तोप सी लगी होती थी, उन पर पैठन टैंक थे। हमारे पास हंटर नामक, जो हंटर कहते हैं ना, हमारे पास हंटर जैसे जो छोटे छोटे जो हवाई जहाज वगैरह थे इंडियन नेवी, वहां पर अमेरिका के द्वारा दिए गए बड़े अच्छे जहाज थे उन्नीस सौ पैंसठ में। लेकिन कहते हैं ना कि जो युद्ध होता है वो हथियारों से नहीं, हथियारों के पीछे जो खड़े होते हैं उनके हौसलों से लड़ा जाता है। भारतीय सेनाओं के हौसले बुलंद थे और इतने हौसलों का गवाह है हमारा बहुत सारे, अब जैसे अब्दुल हमीद, अब्दुल हमीद ने उस बख्तरबंद गाड़ियों से पाकिस्तान के बहुत बेहतरीन टैंक जो पैठन टैंक थे, तीन टैंकों को मार गिराया था और खुद वीर गति को प्राप्त हो गए थे। ऐसे परमवीर अब्दुल हमीद के लिए एक लायक तो बनता है, ठीक है। और इस सूचना को पता है घर घर पहुंचाना बहुत जरूरी है। अब हमारी युवा पीढ़ी को पता होना चाहिए, हम उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध की बात नहीं करते, हम सबको बात करनी चाहिए, बताना चाहिए हमें अपने बच्चों को कि उन्नीस सौ में भारतीय सेना के अदम्य शौर्य, शौर्य, यानी उस समय एक तो कमी थी, हथियारों की कमी थी, उस समय हमारा असलाह कम थे, उसके बाद हमारे पास टेक्नोलॉजी काफी कम थी, फिर भी हमने पाकिस्तान को, ठीक है, नाको चने चबा दिया था। वो है हमारा हिंदुस्तान। तो ऐसी चीजें जरूर बताएं, ठीक है। इजराइल फिलिस्तीन, बेटा इजराइल और फिलिस्तीन में बहुत अंतर है। फिलिस्तीन एक छोटा सी जगह है, ठीक है, और फिलिस्तीन के बाद कोई परमाणु बम भी नहीं है। यहाँ पर एक देश है पूरा पाकिस्तान, ठीक है, और पाकिस्तान के समर्थक भी है, चाइना भी पाकिस्तान का समर्थन कर देता है। पहले तो पता है, जो कुछ आज से 10 साल पहले पूरा अमेरिका भी पाकिस्तान का समर्थन करता था। तो अंतर्राष्ट्रीय जो, जो राजनीति होती है वो इतनी आसान नहीं है कि हम किसी के ऊपर ऐसे ही हमला कर दें। हम तो नेपाल के ऊपर भी हमला नहीं कर सकते, पूरे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय आ जाता है, ठीक है। चलिए चलिए, बहुत अच्छी बात है, हैं? डांगी डांगी ट्री टॉक है, <laughs> रोहित कुमार, कपिल मोनू, विकास, ओके। चलिए, प्रेमिला बबेरवाल, ठीक है, चाइना, चलिए ओके, अनमोल, राजकुमार, चलिए ओके ओके, चलिए। अब इस वीडियो को मेरा घर घर पहुंचा दो, अपने सारे दोस्तों को, अपने परिवार में सब में पहुंचाओ, ठीक है। चलिए अब उन्नीस सौ सड़सठ की बात करते हैं। उन्नीस सौ बासठ निकला, तिरसठ निकला, चौसठ निकला, भारत के मन में कसक थी। उन्नीस सौ बासठ में चाइना से हारने की कसक थी, राष्ट्रवाद कूद रहा था हमारी रगों में, राष्ट्रवाद हमारे जो पूरे शरीर में खून की तरह दौड़ रहा था, और हम ये सोच रहे थे एक मौका मिल जाए इस चाइना को निपटा दें। एक तो वैसे ही छोटे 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 होते हैं, अगर एक सरदार जी को खड़ा कर दिया जाए तो पांच पांच छह छह को तो ऐसे ही मार देगा, ठीक है। तो बड़ा अंदर से कहते हैं खून खौला होता है कि हम किसी से हार गए होते हैं, अब की मौका मिल जाए छोड़ूंगा नहीं। यही तो होता है, एक मौका मिल जाए तो एक मौका मिला, मिला कब मिला? उन्नीस सौ सड़सठ में मिला। उन्नीस सौ सड़सठ में, याद रखना उन्नीस सौ सड़सठ में मिला। यहां पर मैं आपको दिखाना चाहता हूं कहां पर मौका मिला। यहां पर पहले तो उसने ये वाला क्षेत्र पर कब्जा कर लिया, इस वाले क्षेत्र पर थोड़ा सा कब्जा कर लिया, यहां पर कुछ कब्जा कर लिया, यहां पर। अब उसकी निगाह किस पर थी? सिक्किम पर निगाह थी। अगर हम सिक्किम की बात करें तो बेटा ये सिक्किम की पोजीशन है, देख लीजिए ये सिक्किम की पोजीशन है। और सिक्किम की पोजीशन को मैं यहां पर बड़ा करके दिखा रहा हूं, जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा। बड़ा करके अगर हम सिक्किम की पोजीशन को देखें तो यहां पर देखो, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है? ये डोकलाम है। इधर भूटान है, इधर चाइना है, और ये सिक्किम की रेखा जा रही है जैसे ये वाली, ओके। तो यहां पर डोकलाम है। अभी मैं थोड़ा सा बताऊंगा दो हज़ार सत्रह में जो यहां पे हुआ था, ये डोकलाम यहीं पर है। आपको अच्छे से समझने के लिए देखिए ये सिक्किम है, ये जरूर याद रखना, ऐसे करके आगे चल के सिक्किम ऐसे है, ये इधर से चाइना है और इधर क्या है भूटान है, ये वाला। तो देखो यहां पर डोकलाम है, यहां पर है नाथुला दर्रा, याद रखना कौन सा दर्रा है, हम नाथुला दर्रा, नाथुला पास। अब बताइए कितने लोग ऐसे हैं जो नाथुला को जान, पास जानते हैं। पास क्या होता है? पास माने होता है दर्रा, यानी दर्रा माने होता है दरार, यानी पर्वतों के बीच में दरारें पड़ी हों, पर्वतों के बीच में एक पतली सी नैरो कोई रास्ता हो, उसी को तो दर्रा कहते हैं। दर्रा दरार से बना है, दरार पड़ी हो जिससे हम मूवमेंट कर पाए और आर पार जा पाए, उस पर्वत को पार कर पाए, यही तो है दर्रा। तो ये नाथुला दर्रा, इस नाथुला दर्रा से हम कहां पर जाते हैं? कैलाश मानसरोवर की यात्रा भी करते हैं, याद रखना। हमारा यहां पर काफी व्यापार होता है चाइना से इस नाथुला दर्रा के बाद। इस नाथुला दर्रा के बाद एक और दर्रा था चोला पास। यहां पर क्या है? चोला पास दर्रा या चोला दर्रा, ठीक है। यहां पर क्या था? नाथुला दर्रा, याद रखना, ठीक है। और क्या था? चोला, यहां पर क्या लिखा है? चोला दर्रा। अब यहां पे देखोगे लाला लगा हुआ, दोनों जगह लाला। अब आप कहोगे सर लाला क्या होता है? लाला माने होता है चाइनीज में या तिब्बती में दर्रा कहते हैं। ला को क्या कहते हैं? दर्रा कहते हैं, याद रखना। तो नाथुला दर्रा और चोला दर्रा, ये दोनों दर्रे हैं और दोनों ही दर्रे कहां पर? सिक्किम में है और दोनों ही दर्रे सिक्किम को चाइना से जोड़ते हैं, याद रखना, ओके। दोनों ही दर्रे सिक्किम को चाइना से कनेक्ट करते हैं। अगर हमें चाइना जाना है तो सिक्किम से हम यहां होके जा सकते हैं, चोला पे होके जा सकते हैं। अब चीन की पूरी निगाह क्या थी? इन दर्रों पर थी कि इन दर्रों पर नियंत्रण कर लिया जाए। और उन्नीस सौ सड़सठ में इसने अपनी सेना यहां पर भेज दी और यहां पर लड़ाई प्रारंभ हो गई। अब लड़ाई प्रारंभ हो गई। लड़ाई में देखिए, मैं आपको यहां पर फिर बता दे रहा हूं, देखो यहां पर यह डेट जो देखिए 11 से 14 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ नाथुला पर और 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ चोला दर्रे पर लड़ाई प्रारंभ हुई। लोकेशन कहां थी? नाथुला और चोला, ये कहां पर है? चाइनीज और किंगडम ऑफ सिक्किम। उस समय पर सिक्किम भारत का हिस्सा नहीं था, याद रखना, उस समय सिक्किम भारत का हिस्सा नहीं था, क्योंकि 36वें संविधान संशोधन 1975 के द्वारा सिक्किम भारत का राज्य बना है और वो भी अपनी मर्जी से बना है, ठीक है। उस समय हमारे मैप में हम इसको नहीं दिखाते थे। आगे देखो, ये देखकर आपको बड़ा मन प्रसन्न हो जाता है, इंडियन विक्ट्री। यहां पर देखिए, ये विकिपीडिया का मैं पूरा पेज उठा के लेके आया हूं, ठीक है, पूरी तरह से विकिपीडिया का पूरा पूरा पेज उठा के लेके आया हूं। देखिए यहां पे क्या लिखा हुआ है, इंडियन विक्ट्री। सुनकर सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। इंडियन विक्ट्री यानी उन्नीस सौ सड़सठ में हमने चाइना को धूल चटा दी। अगर यहां पे मैं और भी बहुत सारी चीज बताऊंगा कि बहुत सारे हमने चाइना के सैनिकों को नस्ते नाबूद कर दिया था। भारत के बहुत कम सैनिक मरे थे और चाइना के बहुत सारे सैनिक मरे उन्नीस सौ सड़सठ के क्लैश में इंडिया विक्ट्री। इसको देखने के लिए मैं इसको और बड़ा करके दिखा देता हूं, क्योंकि बड़ा पता है देखने में और बड़ा मजा आता है, क्योंकि इसको तो वो भी देखता होगा, ठीक है। चलिए, अरे बड़ा हो जा, क्या बात है। चलिए यहां पर बेटा ये ध्यान रखो, ये वाली चीज देखो, बड़ा मजा आएगा सुनकर। इंडिया विक्ट्री कब हुई है? 1967 में। 1967 में हमारे राष्ट्रवाद ने, भारतीय सेना का दम्भ साहस ने इस चाइनीज जो लोग हैं उनके नाक में चने चबा दिए। अब सोचिए उन्नीस सौ सड़सठ के बाद चाइना के इतने सैनिक हमने यहां पर मारे थे कि चाइना का, चाइना का बहुत सालों तक, ठीक है, हिम्मत नहीं पड़ी यहां के आसपास आने की।
तो याद रखो, ऐसे ही कभी कभी ऑफेंसिव हुआ जाता है, कठोर कदम उठाने पड़ते हैं और यहाँ पर कठोर कदम हमने उठाया। उन्नीस सौ सड़सठ की ये बात है, तो उन्नीस सौ सड़सठ में भी आप यहाँ पर कुछ चीजें देख सकते हैं, ठीक है। सारी चीजें मैं यहाँ पे बता दिया है और आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। वर्ल्ड मैप, ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ का है, ओके। अब ये डेट कब, लड़ाई कब हुई थी याद रखो, 11 से 14 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को नाथुला दर्रे पर हुई थी, 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ में चोला दर्रे पर हुई थी। आप विकीपीडिया पर जाके इसे देख सकते हैं। लोकेशन क्या थी, नाथुला और चोला, ठीक है। साथ ही साथ इसमें क्या था, यहां पर जो हमने बताया है, ठीक है, यहां पर हमने बताया इंडियन विक्ट्री, ठीक है, चाइनीज ऑफेंसिव और Nathula and the Chola repelled, ठीक है, इनको कब्जा करने की कोशिश करी थी। अब देखिए इंडिया और चाइना दोनों में अंतर देख-, देखिए। प्रेसिडेंट कौन थे, जाकिर नाइक, ये जरूर याद रखना, कभी ये प्रश्न पूछ सकता है, प्रेसिडेंट कौन थे, जाकिर नाइक थे। और माओ जेडंग, वो वही माओ 1900, ठीक है, वही माओ, माओ जो उन्नीस सौ उनचास में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के हेड थे, वही माओ है चेयरमैन ऑफ द सीपीसी। इसके अलावा एक आयरन लेडी आ गई थी भारत में, ठीक है, क्यों चाइना को यह नहीं पता होगा कि आयरन लेडी आ चुकी है, अब इंदिरा गांधी आ चुकी है, तो इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री इस समय पे इधर कौन थे, वांग चेंगांग, पता नहीं क्या है वांग चेंगांग, ठीक है, जनरल पीपी कुमार मंगलम थे। और इधर कौन थे, तिब्बत मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट के, उनका नाम था चेंगैंग, ठीक है। अब क्या है, मुझे इस तरह से नाम भी नहीं लेना आता इनका। चलिए बहरहाल हमने चाइना से अपना बदला ले लिया, उन्नीस सौ बासठ का बदला हमने ले लिया, बहुत सारे चैन, चाइना के सैनिकों को हमने यहां पर उड़ा दिया, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं आगे। अब एक और बात आती है, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ कितना हुआ, उन्नीस सौ बासठ। अब उन्नीस सौ बासठ के बाद, आ, बीच में मुझ पे एक चीज और रह गई है, उन्नीस सौ बासठ के बाद एक समय था उन्नीस सौ चौसठ, ठीक है। उन्नीस सौ चौसठ में मैं आपको एक चीज बताना बीच में भूल गया हूं, तो मैं यहां पे बता दे रहा हूं, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ चौसठ, इस डेट को आपको याद रखना है। बासठ के बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ चौसठ, और उन्नीस सौ चौसठ में चाइना ने प्रथम परमाणु विस्फोट किया, यानी परमाणु संपन्न देश बन गया, ठीक है। चलिए बस इतना ही याद रखना है। और उसके प्रोजेक्ट का नाम क्या था, फाइव नाइन सिक्स, ये जरूर याद रखना। एटॉमिक टेस्ट किया था। मैं आपको एक एक जानकारी इसलिए दे देता हूं, कहीं भी आपको अब बाहर पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इतनी सारी चीजें बताता हूं मैं आपको यहां पर, ठीक है। चलिए अब यहां पर देख लिया सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ चौसठ, देखो दोबारा से ध्यान रखो, नाइनटीन फोर्टी नाइन में, दोबारा बताओ, नाइनटीन फोर्टी नाइन में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का कब्जा हो गया, ठीक है, पूरे चीन पर। उन्नीस सौ अगर उसके बाद चलेंगे उन्नीस सौ पचास इक्यावन में तिब्बत पर कब्जा हो गया। उन्नीस सौ बासठ में उसने अक्साई चीन पर कब्जा कर लिया। उन्नीस सौ चौसठ में इसने परमाणु विस्फोट कर दिया और उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ में फिर वो हमसे लड़ गया। इतनी सारी चीजें आपको यहां पर पता होनी चाहिए। अब क्या है, अब एक चीज जो मैं आपको बता दे रहा हूं जो बहुत ज्यादा बात की जाती है, बहुत ज्यादा बात की जाती है यूएनओ की। किसकी बात की जाती है, यूएनओ की, ठीक है, यूएनओ की। और यह कहा जाता है यूएनओ में, ठीक है, एक चीज होती है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल।
ये तो नाम सुना होगा ना आपने। यूनाइटेड नेशन की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945। 24 अक्टूबर 1945 को क्या हुआ था? यूएनओ की स्थापना हुई थी। पहले तो ये वाली बात याद रखो, सबको अच्छी तरह से याद रखनी है। और इसी में मैं चाइना का कैसे संबंध बताऊंगा, कैसे एक जो इंडिया पर, इंडिया के लोगों पर या इंडिया पर यह आक्षेप लगाया जाता है कि हमने ऐसा क्यों नहीं किया, जवाहरलाल नेहरू पर एक आक्षेप लगाया जाता है, वो शायद आक्षेप आपके नाम से पता चले, ठीक है। <laughs> चलिए, हाँ तो नाम उनके नाम ही ऐसे हैं, ठीक है। चलिए प्रियंका शर्मा, चलिए जी आइए आइए यहां पर समझिए। तो यूएनओ, यूएनओ की जो स्थापना हुई वो कब हुई? यूएनओ की स्थापना हुई आपको पता होना चाहिए 24 अक्टूबर 1945 को। अब यूएनओ में क्या है? यूएनओ में एक चीज होती है UNSC, United Nation Security Council. और यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल यहां पे सब कुछ लिखा हुआ है ना, ठीक है, ये सब कुछ मैंने यहां पे लिख दिया है। और अभी मैं आप भारत में जो आक्षेप लगते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इसमें क्या होता है, पांच परमानेंट मेंबर हैं, ये आपको परमानेंट मेंबर याद रखना है कि कौन है, China, France, Russia, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट, पांच परमानेंट मेंबर हैं। और इसके अलावा जो आपको यहां पर 10 दिखाई दे रहे हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 10 जो आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये क्या है, अस्थायी सदस्य हैं, दो वर्ष के लिए ये क्या होते हैं, चुने जाते हैं। आज के लिए मैं बता रहा हूं, आज कौन कौन है, परमानेंट मेंबर तो सेम रहते हैं और ये मेंबर बदल जाते हैं। इस समय यूएनएससी में हमारा इंडिया भी है, Estonia, India, Ireland, Kenya, Mexico, Niger, Norway, Saint Vincent and the, ठीक है, और इसके बाद है ट्यूनेशिया एंड वियतनाम। आप यहां पे याद रखिए, ठीक है, बहुत सारी चीजें मैंने आपको यहां पे बता दी और वो आपको याद भी रखनी है, ठीक है। चलिए अब क्या था, 1945 में इसका गठन हुआ। 1945 में गठन हुआ तो इसमें कौन-कौन बने, इसमें सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट मेंबर कौन बना, यानी फ्रांस था, रसिया था, ठीक है, याद रखना इस बात को अच्छे से, फ्रांस था, रसिया था, यूनाइटेड किंगडम था, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट था, ठीक है, ये सब थे। इसके अलावा चाइना भी था, याद रखना कौन था, चाइना भी था। याद रखो चाइना दो हैं, एक पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, एक रिपब्लिक ऑफ चाइना। तो Republic of China United Nation का या यूएनएससी का परमानेंट मेंबर था, ठीक है, याद रखना परमानेंट मेंबर था।
बात समझ नहीं? तो कभी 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 ये गलती हो सकती है कि आपके दिमाग में बहुत बार ये डाला जाता है। बहुत सारे हमारे यहाँ पर जो यूट्यूबर बैठे हुए हैं वो कहते हैं कि यार इंडिया को ऑफर हुई थी सीट, इंडिया को यूएनएससी में एक ऑफर हुई थी परमानेंट सीट, लेकिन इंडिया ने मना कर दिया, इंडिया ने चाइना को दे दिया। अरे भाई, इंडिया ने चाइना को नहीं दिया। एक बार केवल यूएसए ने बोला था कि क्यों ना रिपब्लिक ऑफ चाइना वाली सीट को भारत को दे दिया जाए, केवल एक स्टेटमेंट दिया था। उसके अलावा अमेरिका ने कुछ भी आगे इनिशिएशन या इनिशिएटिव जो होता है कुछ भी कदम नहीं उठाए थे। बात समझ आ गई नहीं? उन्होंने कुछ भी कदम नहीं उठाया था। तो इस तरह से भारत से यह कहना कि भारत ने चाइना को दे दी थी ये सीट, ये गलत है। 1945 के बाद से ही जो परमानेंट जो मेंबर था चाइना, ठीक है, बस हुआ क्या था, हुआ क्या था, रिपब्लिक ऑफ चाइना जो, जो आज का ताइवान है उसकी सीट थी यहां पर, ठीक है, क्योंकि इस पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना जो बड़ा वाला जो चाइना है इसको कोई मान्यता नहीं देता था, ठीक है। लेकिन 1971 में कब हुई, 1971 में, 1971 में जाकर चाइना को क्या मिल गया, परमानेंट मेंबर का शिप मिल गया, क्योंकि जो ताइवान वाली जो सरकार थी रिपब्लिक ऑफ चाइना, उसको हटाकर पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को वीटो पावर दे दिया गया, यूएनएससी में उसको स्थान दे दिया गया। इसके पीछे भी रीजन था, क्योंकि भारत अमेरिका में ध्यान रखना, अमेरिका और रसिया जो यूएसएसआर था उस टाइम पर, दोनों में क्लैश हो रहा था, दोनों में कोल्ड वार हो रहा था, और अमेरिका की ताकत क्या होती जा रही थी, बराबर बराबर की थी दोनों, रसिया की भी ताकत खूब और यूएसए की भी खूब ताकत थी, दोनों में लड़ाई हो रही थी। इधर चाइना, अब चाइना को अपनी तरफ सपोर्ट में करने के लिए अमेरिका ने ये चाल चली कि एक काम करो, मैं इसको मान्यता दे देता हूं, कम से कम ये रूस का सपोर्ट तो नहीं करेगा, ठीक है, तो मैं इसको क्या करता हूं, यूएनएससी में जो ताइवान की जगह पर इसको परमानेंट सीट दिलवा देता हूं। तो अमेरिका के प्रयासों से चाइना को यूएनएससी में क्या मिली, परमानेंट सीट मिल गई थी, जो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना था। बात समझ आएगी नहीं? बिल्कुल, ये मैंने पूरा बताया पिछले वाले लेक्चर में, बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको मैंने बताया है, कोई टेंशन की बात नहीं। और हाँ, सभी लोगों को याद रखो, ये इंडियन GEOGRAPHY का स्पेशल बैच जो चल रहा है इंडियन GEOGRAPHY का, क्योंकि ये मैं चला पढ़ा रहा, जो, जो पढ़ा रहा हूं उसको कहते हैं राजनीतिक भूगोल। ये पॉलिटिकल GEOGRAPHY चल रही है, पॉलिटिकल GEOGRAPHY के बाद मैं इंडियन GEOGRAPHY में और भी आगे चलूंगा। और ये बैच अभी तक है, 17 तारीख से इसकी क्लास प्रारंभ हो गई है और ऐप पर भी क्लास चलती है, तो आपको FUTURE TIMES COACHING दिखाई दे रहा होगा, वहां पर आप जाकर उस कोर्स को ज्वाइन कर लें, जो इस टाइम पर केवल और केवल दो सौ अस्सी रुपए के आसपास कोर्स है, अगर आपको सारी क्लास लेनी है तो। बाकी आपकी मर्जी है, यहां पर पढ़ लीजिए, थोड़ा सा पढ़ लीजिए और आपको यह पता चल जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध था वो कब हुआ, उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक हुआ, ठीक है। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र की स्थापना हुई और इस समय एशिया से रिपब्लिक ऑफ चाइना, याद रखो रिपब्लिक ऑफ चाइना, क्योंकि 1945 में रिपब्लिक ऑफ चाइना का ही कब्जा था चीन पर।
ठीक है, केएमटी की सरकार का था, अर्थात आज का ताइवान को स्थायी सीट दे दी गई। रिपब्लिक ऑफ चाइना संयुक्त राष्ट्र की स्थायी सीट को अपने पास तक रख सका, यानी उन्नीस सौ इकहत्तर तक ही रख सका, और उन्नीस सौ इकहत्तर से यह seat People's Republic of China को दे दी गई, यानी मुख्य रूप से चाइना को दे दी गई। ठीक है, याद रखना, ये मैंने बहुत सारी चीजें आपको यहां पर बता दी है। चलिए अब आगे चलते हैं। तो अब ये आक्षेप लगाना आप बंद कर देना, क्योंकि भारत ने चाइना को ये परमानेंट जो सीट थी वो चाइना ने, वो भारत ने चाइना को प्रोवाइड करवाई थी। ठीक है, बिल्कुल, चाइना हमेशा अमेरिका अपने फायदे के बारे में सोचता है, ये सारे लोग याद रखो। हमेशा जो अमेरिका है, अमेरिका जिसके भी साथ रहता है उसका मौके पर कभी साथ नहीं देता। और अभी आपको उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध में बताऊंगा, रसिया एक भरोसेमंद व्यक्ति है, भरोसेमंद एक देश है, उसने हमारा, हमारे लिए पूरी दुनिया से टक्कर ले ली थी। पूरी दुनिया से उन्नीस सौ पैंसठ का जब मैं बताऊंगा, मैं बताऊंगा कि कैसे रसिया ने अपनी मित्रता निभाने के लिए पूरी दुनिया से दुश्मनी ले रही थी। आज भी हमें जब यूएसएसआर जो हमारा जो रसिया है, रसिया जो हमारा दोस्त है, वो मुसीबत के टाइम पर, इस टाइम बड़ी मुसीबत में है, क्योंकि उसके पास आर्थिक रूप से बड़ा तंग हाल है, अमेरिका उस पर सैंक्शन लगाता रहता है, उनकी कंपनियां क्या करती हैं, व्यापार नहीं कर पाती, उसकी वजह से उनके पास पैसे की काफी कमी हो जाती है, ये चलता रहता है। ठीक है, लालेंद्र कुमार, लालेंद्र कुमार तो बहुत सारी बात बता रहे हो, ऐसे करो ऐसे करो, तुम पढ़ लो अच्छे से, ठीक है। कोई चीज नहीं समझ में आ रही तो उसको तुम बता सकते हो, तो मैं आराम आराम से भी पढ़ाऊंगा, लेकिन सबकी अपनी अपनी एक शैली होती है। ओके, चलिए, तो ये वाली बात समझ में आ गई, ये वाली चीज सारी हमने यहां पर बता दिया है। अब आ जाते हैं दो हज़ार सत्रह में। कहां पर आ जाते हैं? दो हज़ार सत्रह में। सीधे सीधे हम उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद कहां पर आ जाएंगे? दो हज़ार सत्रह में आ जाएंगे। एक बार दो हज़ार सत्रह में, ठीक है, उससे पहले कब हुआ था? उन्नीस सौ सड़सठ। उन्नीस सौ सड़सठ के बाद दो हज़ार सत्रह में फिर चीन और भारत की सेनाएं आमने सामने थी। कितने साल हो गए यहां पर सोचिए, सतहत्तर, ठीक है, सतासी, सत्तानवे, लगभग पचास वर्ष बाद, पचास वर्ष के बाद यहां पर एक स्थान है, उसका नाम है डोकलाम। याद रखो ये वाला जो आपको फिगर को आप अच्छे से देखना है इस मैप को, ठीक है। चलिए थोड़ा धीरे धीरे बता दूंगा, कुछ स्टूडेंट कहना है सर धीरे धीरे बताइए, तो अब बिल्कुल धीरे धीरे बताएंगे। दो हज़ार सत्रह में एक ये स्थान है, उनका नाम है डोकलाम, याद, ठीक है। चलिए सर, इसमें ऑल सब्जेक्ट होंगे क्या? नहीं, केवल इंडियन GEOGRAPHY का ही बैच है ये, केवल और केवल इंडियन GEOGRAPHY का, ठीक है, याद रखना। ओके, विकास कुमार, विकास कुमार, विकास कुमार, चलिए दो दो बार विकास कुमार, विकास कुमार, नितिन सिंह, ठीक है सर, सही है। चलिए तो सबका प्लीज टेल मी, चलिए क्या पूछ रहे हैं बताइए। W I A D A V, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या कहना सर। बासठ सौ में सी आर चौधरी दो हज़ार बीस में, बासठ सौ में क्या, बासठ सौ में क्या?
और बासठ सौ अच्छा तुम्हारा नाम है सर, इसमें ऑल सब्जेक्ट होंगे? नहीं, ऑल सब्जेक्ट नहीं होंगे। मैं कह रहा बासठ सौ में कुछ पूछ रहे हो आप, बासठ सौ में नहीं है। <laughs> चलिए आ जाइए, उन्नीस सौ <clears throat> यानी 2017 की बात है। ये पूरा भूटान है। भूटान पहले मैं आपको दिखा दूं, मैं थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे भी बता दूंगा क्योंकि कभी कभी दिक्कत होती है कुछ लोगों को, ठीक है, कोई बात नहीं। ये डोकलाम, ये क्या है? भूटान है। यहां से लेकर आप यहां पे देख लीजिए डोकलाम। इसके अलावा यहां पर जो आप देखिए ये, ठीक है, ये क्या है? नेपाल है, ओके। और यहां पर जो मैं बता रहा हूं ये, ये जो है ये सिक्किम है, ओके। अब सिक्किम में क्या है, एक बात याद रखना, यहां से लेकर ये वाला जो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है पूरा, ठीक है, ये क्या है? घाटी है, उसको कहते हैं चुंबी घाटी। तो कभी आपसे पूछ ले कि चुंबी घाटी कहां पर है, तो वो कहां कहां पर है? सिक्किम में है, चाइना में है और अरुणाचल प्रदेश में है चुंबी घाटी, ओके। और चुंबी घाटी के ही अंदर कौन है? चुंबी घाटी के अंदर ही डोकलाम है, ठीक है, हाँ <laughs> बिल्कुल। तीन सौ निन्यानवे में, तीन सौ निन्यानवे तो यहां पे लिखा हुआ थर्टी परसेंट ऑफ है इस समय, ठीक है, थर्टी परसेंट ऑफ है, तो थर्टी परसेंट के बाद दो सौ अस्सी के आसपास ही होगा। सर आप प्योर यूट्यूब पर सबसे मस्त इंडियन GEOGRAPHY पढ़ाते हो, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर। अरे वाह, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद तारीफ करने के लिए, है। <laughs> चलिए यहाँ पर क्या है, ये चुंबी घाटी है। और चुंबी घाटी कहाँ पर है? चुंबी घाटी को अगर देखेंगे तो ये डोकलाम, ठीक है, डोकलाम इसी चुंबी घाटी में है। हुआ क्या कि ये जो है इसको कहते हैं ट्राई जंक्शन। इस वाले जमीन को, जगह को क्या कहते हैं? Tri junction. यहां से मान लो ये वाला जो क्षेत्र है पूरा, ये ट्राई जंक्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहां से क्या है, ये भूटान को भी देख सकते हैं आप, यहां से इंडिया को भी देख सकते हैं और यहां से चाइना को भी देख सकते हैं। ये ट्राई जंक्शन है, ये अपने आप में काफी महत्वपूर्ण प्लेस होते हैं, ये सामरिक दृष्टि से काफी अच्छे होते हैं, ठीक है। पहले डोकलाम स्थिति, पहले स्थिति बता रहा हूं, चुम्बी घाटी की मैंने स्थिति बता दी, यहां पर मैंने डोकलाम की स्थिति बता दी। सन 2017 है, याद रखना है, क्या है, सन 2017 है। यहां से एक और पोजीशन में आपको बता दूं, इससे आपको थोड़ा सा और पता चलेगा। ये क्या है, यहां पर डोकलाम है, समझ आएगा नहीं, यहां पर डोकलाम है। अब डोकलाम से हमारे सामरिक हित कैसे जुड़े हुए हैं ये तो देख लो। इस डोकलाम पर अगर चाइना का कब्जा हो जाए तो इससे हमें भारत को क्या नुकसान होगा, अरे ये भी तो देख लो। तो ये मैं आपको यहां पर दिखा रहा हूं बेटा, गौर से देखिए, ये पूरा जो आपको दिखाई दे रहा है इंडिया है, ये नेपाल है, और यहां पर ये तिब्बत है, यहां पर ये बांग्लादेश है, यहां पर भूटान है, और यहां पर ये हमारा नॉर्थ ईस्ट है। ओके चलिए, और यहां पर डोकलाम है, याद रखना। और यहां पर तो हमारा प्रतिद्वंदी चाइना बैठा है और हमेशा इस फिराक में रहता है कि कैसे भारत के टुकड़े कर दिए जाएं, कैसे भारत को कमजोर किया जाए। तो 2017 में, ठीक है, यही सोचकर कि मैं अब डोकलाम पर अपना कब्जा करूंगा, और इसने अपनी सेना को यहां पर भेज दिया।
डोकलाम में सेना को यहाँ पर भेज दिया। अब भारत को चिंता हुई, भारत ने भी अपनी सेना को भेज दी, क्योंकि भूटान के पास अपनी सेना नहीं है। भूटान की रक्षा करने का जो दायित्व है वो भारत के पास है। भारत की सेना भूटान की रक्षा करती है, याद रखना। तो यहाँ पर हमारी सेना भेज दी। हमारे यहाँ पर केवल भूटान वाले हित नहीं है, हमें भूटान को रक्षा नहीं करनी थी, हमें अपना भी हित देखना था। बेटा यहाँ पे एक चीज देखिए, ये वाला जो मैं पोजीशन बता रहा हूं, ये ये वाली जो पोजीशन है, इधर क्या है, बांग्लादेश है, इधर क्या है, नेपाल है, इधर भूटान है, और यहाँ पर चाइना है, ये वाला, ठीक है। <clears throat> अब पूरे भारत को, अगर पूरा भारत, ये जो हमने येलो बनाया है ये पूरा भारत है, ये भी भारत है, इस भारत को यहाँ पर जाने के लिए यहाँ से गुजरना पड़ता है, ठीक है। भारत को क्या भारत क्या करता है, ठीक है, समझिए इस बात को। भारत क्या करता है, भारत को यहाँ जाने के लिए, अपने नॉर्थ ईस्ट राज्य जाने के लिए यहाँ से जाना पड़ता है। और ये देखो कितनी पतली जगह है, मात्र 22 किलोमीटर चौड़ी है। अगर मान लो कोई इस पर कब्जा कर ले, क्योंकि चाइना ये डोकलाम है, अगर चाइना यहाँ पे कब्जा करता तो अगला उनका उसका जो वो होता, पूरा जो लड़ाई होती वो कहाँ पर होती, यहाँ पे होती। अगर यहाँ पर कोई कब्जा कर ले तो बताओ भारत इसको कैसे बचाएगा, भारत की सेना यहाँ तक कैसे जाएँगी, भारत की रसद सामग्री यहाँ पर कैसे जाएगी, कोई जाने का रास्ता नहीं है। देखो यहाँ पे नेपाल में जाना पड़ेगा, ठीक है, तो नेपाल जरूर थोड़ी रास्ता दे, इधर से बांग्लादेश होके जाना पड़ेगा, बांग्लादेश जरूरी रास्ता दे देगा। यहाँ से हम जाएँगे तो भी बांग्लादेश होके जाना पड़ेगा, तो भी हमें म्यांमार होके जाना पड़ेगा। हमारे पास इन नॉर्थ ईस्ट स्टेट को पहुँचने के लिए, इन उत्तर पूर्वी राज्यों तक पहुँचने के लिए एक छोटी सी रास्ता है, केवल 22 किलोमीटर का एक छोटी सी नैरो बेल्ट है, जिसे हम चिकन नेक कहते हैं, जो सामरिक दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। ये सामरिक दृष्टि से इतनी ज्यादा महत्वपूर्ण है कि अगर इस पर किसी ने भी कब्जा कर लिया तो नॉर्थ ईस्ट को शेष भारत से काटा जा सकता है और हमारे भारत को छिन्न भिन्न किया जा सकता है। ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा नॉर्थ ईस्ट। इसलिए भारत में, इसलिए याद रखना 2017 में जो लड़ाई थी वो केवल भारत की नहीं थी, वो भूटान की लड़ाई थी। भूटान में डोकलाम है, भारत में डोकलाम नहीं है। ओके, अब यहाँ पर देखो समझ जाओगे दूसरे, यहीं पर जो मैं आपको बता रहा हूँ, डोकलाम तो बेटा यहाँ पर है, ठीक है, और चिकन नेक हमारी कहाँ पर है, ये रही हमारी चिकन नेक, ठीक है, ये हमारी चिकन नेक है, ये डोकलाम है। यहाँ पर वह कब्जा करना चाहता था कि यहाँ से फिर आगे हो सकता है उसका मूवमेंट दिमाग में हो कि मैं अगर इस पर कब्जा कर लूँ किसी तरह से आगे चलकर, आज नहीं 10 साल 20 साल 50 साल के बाद अगर मैं यहाँ पर कब्जा कर लूँ तो नॉर्थ ईस्ट स्टेट को मैं काट दूँगा, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट स्टेट में तो आपको पता है वैसे भी बहुत ज्यादा इंसर्जेंसी होती रहती है। यहाँ पर ये जो जितने भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पर नागालैंड है, वो भारत से पृथक होने की मांग करता रहता है, उसको के वो एक देश चाहता है, उसको कहते हैं ग्रेटर उसको ग्रेटर नागालैंड। साथ ही साथ असम में भी उग्रवादी आंदोलन होते हैं, यहाँ पर भी आंदोलन होते हैं। ये कोई इस, कोई हमारे यहाँ पर ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कोई यहाँ पर कोई विवाद नहीं हो, यहाँ पर बहुत सारे विवाद हैं। ओके, यहाँ पर बहुत सारे नागालैंड में तो हमारे बहुत सारे संविधान के पाठ भी लागू नहीं होते हैं, वो भी याद रखो। तो ये बड़ा आसान था कि यहाँ पर कि विद्रोह करवा दिया जाए, यहाँ पर कब्जा कर लिया जाए और इसको भारत से अलग करके इसे अलग कोई देश बना दिया जाए। ये था। बात समझ आ गई नहीं? हाँ राइट सर, चाइना पूरी दुनिया का ही दुश्मन है, बिल्कुल सबका दुश्मन है। अनवर रतन जी सर, कपिल मोनू, चलिए चीन पूरे, हाँ बिल्कुल सही बात है, है ही ऐसा, क्या किया जाए। अब वही बात है, मर तो चिकन नेक यहाँ पे समझ में आएगी नहीं? तो डोकलाम पर ये जो हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं, इस डोकलाम पर 2017 में यहाँ पर चीन की सेना आ गई, यहाँ से हमारी भारत की सेना चली गई और फिर अंततः चीन की सेना को यहाँ से वापस लौटना पड़ा। भारतीय सेना को उन्हें याद आ गया होगा उन्नीस सौ सड़सठ कि अगर यहाँ पर कुछ आगे बोले ना तो एक एक सैनिक ये चाइना के सैनिक को ऐसे बगल में लगेगा और भाग जाएगा। चार चार पांच पांच को तो हम ऐसी बगल में लेके भाग सकते हैं। ओके, बात समझ में आएगी नहीं? चलिए, तो ये हो गया 2017। 2017 में मैंने आपको कुछ चीजें दिखाई हैं, वो जरूर याद रखना। ओके, बहुत ज्यादा चीजें आपको ये याद रखनी है। चलिए आगे चलते हैं। अब चाइना, अब चाइना केवल हमेशा भारत को क्या करना चाहता है, हमेशा ही भारत को यह चाहता है कि भारत में आंतरिक रूप से उथल पुथल होती रहे, भारत को पूरी दुनिया में नीचा कैसे दिखाया जाए, भारत को आइसोलेट कैसे किया जाए, भारत की अर्थव्यवस्था को कैसे तोड़ा जाए, भारत में आतंकवादी गतिविधियों को प्रोत्साहित कैसे दिया जाए, पाकिस्तान को मदद कैसे दी जाए, पाकिस्तान को भारत के खिलाफ कैसे खड़ा किया जाए, इसी के बारे में सोचता रहता है चौबीस घंटे चाइना। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, ये मसूद अजहर है। मसूद अजहर का नाम जानते हो आप? मसूद अजहर जैश ए मोहम्मद का सरगना है और जैश ए मोहम्मद भारत में आतंकवादी घटनाओं को करने के लिए क्या है, बहुत ज्यादा विख्यात है, इसका नाम है विख्यात का कुख्यात कहना चाहिए। ठीक है, भारत ने एक रेजोल्यूशन लेके आया यूएनओ में कि इसको अंतरराष्ट्रीय आतंकवादी घोषित कर दिया जाए। अब अंतरराष्ट्रीय आतंकवादी घोषित होने के लिए यूएन, ठीक है, यूएनओ में क्या होती है, वोटिंग होती है और बहुत सारे वोट इस इस पक्ष में पड़े कि इसको आतंकवादी घोषित कर दिया जाए। लेकिन चीन पर क्या है, लेकिन चीन पर क्या है, वीटो पावर है और चीन ने इस पूरे प्रस्ताव पर वीटो पावर ले आया और इसको आतंकवादी घोषित होने से बचा लिया। अब चीन हमें हर मोर्चे पर नीचा दिखाना चाहता है, देखो तुम्हारी औकात यही है, और भारत भी धीरे धीरे उसे औकात दिखा रहा है, हमारी औकात ये नहीं है, अब आपको भी तो दिखाएँगे। ठीक है, ये छोटे छोटे से पतले पतले से हो, ठीक है, टेंशन मत लो, हमें तुम्हें भी औकात दिखाएँगे। वो तो ये अलग बात है कि हमारे हमारे यहाँ पर जो नेता हैं वो ज्यादा ऑफेंसिव नहीं रहते, वो चाइना के खिलाफ ज्यादा खतरनाक वाले कदम नहीं उठाते। अरे सीधे कह रहे हैं कि तिब्बत को हम स्वतंत्र देश मानते हैं, अपने मैप में स्वतंत्र देश दिखाना घोषित कर रहे हैं, क्या क्या बिगाड़ लेगा चाइना। लेकिन हम ऐसा नहीं करते, हमें अंतरराष्ट्रीय छवि की चिंता रहती है। अंतरराष्ट्रीय छवि, टाइम्स मैगजीन क्या छाप रही है हमारे बारे में, अंतरराष्ट्रीय अखबार क्या लिख रहा है, ये हमें लगी रहती है, कोई नहीं देखता।
जिसके पास पावर है उसकी किसी की औकात नहीं है कोई बोल दे। दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है, अब हम इतना पीछे नहीं है हम, ठीक है। अगर हम पीपीपी के आधार पर देखें, नॉमिनल जीडीपी में पाँचवें नंबर पे आते हैं, सबसे बड़े देश में सातवें नंबर पर आते हैं। बहुत सारे उत्पादन देखेंगे प्रोडक्शन में हम पहले नंबर पे हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में हम पहले नंबर पे हैं। हम इतने कमजोर देश नहीं है। तो अब हमें हार्ड फैसले लेने पड़ेंगे अपने यहां से चाइना को सबक सिखाने के लिए। चाइना जैसे पाकिस्तान को खड़ा कर रहा है, हमें भी वियतनाम को, चाइना, ताइवान को ऐसे ही खड़ा करना चाहिए। हमें ताइवान के साथ ऐसे ही रिलेशन बनाने चाहिए। हमें ताइवान को अलग से देश घोषित कर देना चाहिए, तिब्बत को अलग से देश घोषित करना चाहिए और आई कांटेक्ट, आंख में आंख डाल के चाइना से बात करना चाहिए। तुम अगर हमारे खिलाफ काम करोगे तो हम स्पष्ट रूप से तुम्हारे खिलाफ काम करेंगे। और भारत को सबसे बड़ी बात है चाइना पर व्यापार, यानी जितना व्यापार का बोझ हम कितना पता है, 100 मिलियन से ज्यादा व्यापार होता है चाइना के साथ हमारा हमारा। तो वो व्यापार की जो निर्भरता है, जो उन चीजों की निर्भरता है चाइना पर, वो भी निर्भरता हमें कम करनी पड़ेगी, वो भी निर्भरता हमें कम करनी पड़ेगी। असली औकात दिखानी पड़ेगी चाइना को, तब जाके चाइना सुधरेगा। ओके, तो देखिए ऐसे ऐसे चाइना करता है हमारे साथ। बात समझ में आएगी नहीं? चलिए अब अब थोड़ा सा और मैं आगे बता दूं। अभी आपको थोड़े दिन पहले पता होगा गलवान घाटी में फिर दोबारा से हमारी और चाइना की सेना फिर दोबारा से आ गई। गलवान घाटी, ठीक है। अभी गलवान घाटी इसके बाद जो हुआ, फिर उसके बाद क्या होगा, गलवान हो गया। ये तो आपको पता है गलवान। आपने देखा होगा कि खबर आई एक बार कि भारत के बहुत सारे सैनिकों को यहां पर मार दिया गया, लगभग 20 सैनिक यहां पर भारत के मारे गए थे। और यह भी सुना सुना गया कि भारत ने कम से कम 40 से लेकर 60 चाइनीज सैनिकों को भी मार दिया था, ठीक है। लेकिन चाइना क्या है, चाइना सारी रिपोर्ट को क्या कर लेता है, दबा लेता है। Narendra Kumar good morning, good morning. सारी चीजों को क्या कर लेता है, वो दबा लेता है। बहुत ज्यादा वो चीजों को सबको बताता नहीं है, बताता नहीं हमारे सैनिक कितने मरे ये कोई नहीं बताता। लेकिन भारत लोकतांत्रिक देश है, लेकिन भारत बता देता है। भारत में केवल इतना ही है। तो गलवान हुआ 2020 में, ओके। और यहां गलवान में याद रखना, गलवान में चाइना ने हमारे सैनिकों के ऊपर पता है ऐसे ही अटैक कर दिया, प्रत्युत्तर हमने दिया। और आज अमेरिका की रिपोर्ट है, आज यहां पर चाइना की रिपोर्ट है, उनके भी सैनिक मारे गए थे, लेकिन कितने कितने, ठीक है, कोई 40 बताता है, कोई 80 बताता है, और अलग अलग बात होती है। ये गलवान थोड़ा सा मैं यहीं पर आपको बता दूं, 2020 के बारे में बता दूं, ये पूरा आपको दिखाई दे रहा है। और यहां ये मैं बहुत सारी चीज बताऊं, देखो समझोगे आपको। यहां पर यहां पर डैम चौक है, ये वाली जो जगह दिखाई दे रही है आपको, ये डैम चौक है। इसके बाद यहां पर क्या है, स्पेंगोर गैप है यहां पर ये, फिर इसमें यहां पर चुसुल है यहां पर, ठीक है। इस पे एक बात पेंगोंग टिशो यानी पेंगोंग झील है, यहां पर ये पेंगोंग झील है।
ठीक है, जो आपने कहां पर देखी थी पेंगोंग झील, जो एक थ्री इडियट फिल्म आई थी, ये पेंगोंग झील है, याद रखना। क्या है ये? पेंगोंग झील है, ठीक है, पेंगोंग झील। और यहां पर क्या है बेटा? यहां पर सियाचिन, यहां पर याद रखना सियाचिन दर्रा है, जो सियाचिन ग्लेशियर है जहां पर हमारी सेना रहती है। अब हमने क्या किया, हमने यहां पर एक रोड बना लिया है, उस रोड को कहते हैं दौलत बेग ओल्डी रोड। इस रोड को क्या कहते हैं? दौलत बेग ओल्डी रोड। अब देखिए ये रोड किसके पास है? रोड आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जो आपको पतली सी ये एल ए सी है, इसके पास है। और चाइना को यही खटक रहा है, चाइना को यही खटक रहा है कि अब भारत की सामरिक स्थिति, भारत की जो रक्षा की स्थिति है वो काफी मजबूत है। अब यहां से आराम से सारा सामग्री वगैरह इस रोड के थ्रू यहां पर सियाचिन तक पहुंच जाया करेगी और सियाचिन से हम इस चीन पर, यहां पर और यहां पर सब जगह ध्यान रख पाते हैं, सब जगह नजर रख पाते हैं। यही अब उसने सोचा कि एक काम करता हूं कि मैं यहां पर कब्जा कर लेता हूं इस वाली जगह को, तो भारत यहां पर पहुंच ही नहीं पाएगा। ये इस रोड को मैं यहां पे ब्लॉक कर दूंगा और रोड ब्लॉक कर दूंगा तो दौलत बेग ओल्डी जो रोड बनाया है भारत ने, वहां तक सेना की पहुंच ही नहीं होगी और मैं इसको काट दूंगा तो ये सारी जो जगह है वो पे मैं धीरे धीरे कब्जा कर लूंगा। ये इसकी सोच थी, ठीक है। बात समझ आ गई नहीं? बात समझ आ गई नहीं? तो ये है ये आज की सिचुएशन। तो मैं आपको बहुत सारी चीज बता रहा हूं। तो मेन जो लड़ाई हुई थी, मेन जो यहां पर टकराव हुआ था वो यहां पर हुआ था। ये है पेंगोंग, ये क्या है? पेंगोंग झील है यहां, ठीक है, पेंगोंग झील है। अब आपको और ज्यादा ज्यादा बताने की जरूरत है नहीं। यहां पर भी आपको दिखाई दे रहा है रोड है पूरा, ये ये पूरा रोड जो यहाँ पे बना हुआ है ये पेंगोंग झील है, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो यहां से ये यहां पर कब्जा करना चाहता था। ओके, चलिए आइए यहां पर। अब पेंगोंग झील को मैं यहां पर ऐसे करके दिखा दे रहा हूं पूरा टोटली, ठीक, अच्छी तरह से। देखो पेंगोंग झील में क्या, ये पेंगोंग झील है, ये आपको दिखाई दे रहा है पेंगोंग झील है। और यहां पर ये पहाड़ियां हैं, ये आपको दिखाई दे रही, ये नुकीली नुकीली पहाड़ियां, इन पहाड़ियों को ही क्या कहा जाता है? फिंगर कहा जाता है। इन पहाड़ियों को क्या कहा जाता है? फिंगर कहा जाता है, ठीक है। अब पहाड़ियों को फिंगर कहा जाता है तो देखिए कुछ मुख्य फिंगर इसमें कौन कौन सी है। फिंगर नंबर एक ये वाली फिंगर है, फिंगर नंबर दो ये है, फिंगर नंबर तीन, फिंगर नंबर चार, ठीक है। यहां तक ये वाली जो रेखा है, ठीक है, ये बाउंड्री है, और यहां से लेकर यहां तक इंडिया की सेना रहती है। थोड़ा समझ लेना इस बात को, ठीक है, पता है तो कोई बात ही नहीं है। सर आवाज नहीं आ रही, अरे आवाज किसी को नहीं आ रही है, ठीक है, क्या आवाज किसी को नहीं आ रही है? हाँ मुझे पता है, लेकिन मेरा एक बात बताओ, बहुत सारी पता है, ये तो ये भी पता होगा भारत की राजधानी दिल्ली है, तो बतानी पड़ती है ना, ठीक है, क्योंकि हमारा बिल्कुल सीक्वेंस कोर्स चल रहा है, जो पहली बार क्लास ले रहे हैं। अच्छा आवाज नहीं आ रही है, ठीक है, अरे मैम देखना आवाज नहीं आ रही क्या मेरी? आवाज नहीं आ रही क्या देखना? बच्चे बता रहे हैं आवाज नहीं आ रही। चलो मैंने दिखवाया है कि आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है। आवाज तो वैसे जहां तक है यहां पे तो दिखाई दे रही है कि आवाज आ रही है। बाकी भी सारे लोग बताओ आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है। चलिए तब तक मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ, अपना मोबाइल भी खोल ले रहा हूँ जिससे कि मुझे पता चल जाएगा कि आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है। अच्छा आवाज आ रही है, सबके मोबाइल में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही होगी, आवाज आ रही है, वॉइस ठीक है, चलिए आ रही है तो अच्छी बात है। यहाँ पे देख लीजिए अच्छे से, ये आपको फिंगर दिखाई दे रही है और यहां पर, यहां पर क्या है, यहां पर जो आप देखोगे यहां पर, यहां पर चाइना रहता है, यहां पर चाइना की सेना है, ठीक है। और यहां पर, यहां पर क्या भारत की सेना है। ये बीच में जो आपको क्षेत्र दिखाई दे रहा है फिंगर नंबर पांच छह सात आठ, ये वाला जो बीच का क्षेत्र है इसको कहते हैं फ्रंटियर, इसको कहते हैं सीमांत। इस पर किसी भी देश का कब्जा नहीं, ठीक है। अब किसी के देश का कब्जा नहीं है तो क्या है, हमारी भारत की सेना यहां पर पेट्रोलिंग करने के लिए जाती है, पेट्रोलिंग करने जाती है। इधर जो चाइना की जो सेना है वो इधर पेट्रोलिंग करने के लिए आती है और फिर यहां से लौट जाती है। अच्छा सब ठीक है, हाँ हाँ ठीक है ठीक है, हाँ हाँ करके वो चली जाती है। चाइना की सेना यहां तक आती है, यहां की सेना यहां तक जाती है, पेट्रोलिंग करते रहते हैं। यहां पर दोनों को अधिकार है पेट्रोलिंग का, ठीक है, समझिए इस बात को, जब पेट्रोलिंग का अधिकार है। अब क्या हुआ 2020 में क्या हुआ, इस चाइना की सेना पेट्रोलिंग करने के लिए आई और यहां पर रुक गई, फिंगर फोर के पास रुक गई और यहीं पर क्लैश हो गया। फिर हमारी सेना जब पेट्रोलिंग करने के लिए गई तो देखा कि चाइना की सेना तो यहां बैठी हुई है। उनसे कहा कि भैया ऐसा है कि आप जाओ, क्यों पेट्रोलिंग करने का टाइम खत्म हो गया। चाइना की सेना ने कहा कि नहीं हम नहीं जाएंगे, ठीक है। तो फिर इनमें, इनमें वार्ता हुई। वार्ता के दौरान हमारे यहाँ के जो मेजर वगैरह होते हैं, जो अच्छे इस तरह के जो, जो सैनिक होते हैं, ओके, तो वो गए इनसे बात करने के लिए। जब बात करने के लिए गए तो बात ही बातों में इतनी भयंकर लड़ाई हो गई, हाथापाई हो गई और बहुत सारी पहाड़ियों से हमारे सैनिकों को, को पता है, जब बहुत सारे लोग थे, हमारे सैनिक काफी कम थे, ठीक है, तो उन्हें धक्का मार दिया गया, बहुत सारे नीचे गिर भी गए। तो ये बहुत सारी चीज यहाँ पे, तो यहाँ पर वही वाला क्लैश हुआ था जो यहाँ पे हुआ है फिंगर नंबर फोर पे, ठीक है। तो ये कहते हैं ना, ये कहते हैं कि भारत के क्षेत्र पर कब्जा कर लिया था। बेटा भारत के क्षेत्र पर कब्जा नहीं किया था, ठीक है, ये पेट्रोलिंग वाली जगह थी, दोनों पेट्रोलिंग करते थे, कब्जा नहीं किया था। यहां पर थी सेना, यहां पर बैठ गई थी, भारत की सेना यहीं तक रहती थी, कब्जा किसी ने किसी की जमीन पर नहीं किया था। तो ये वाला सीमांत क्षेत्र पर कब्जा करने वाला मामला था, इसलिए भारत में नरेंद्र मोदी ने यह कहा था कि ऐसा हमारी एक इंच पर कब्जा नहीं हुआ है जमीन पर, लेकिन हम वस्तु स्थिति जो पहले की थी हम उसको मानेंगे। अब धीरे धीरे यहां से चाइना की सेना पीछे हट रही है, ठीक है। यही विवाद था यहां पर गलवान का, ठीक है, और ज्यादा इसमें विवाद को जानने की जरूरत नहीं है।
ठीक है। अब यहां पर बहुत आ, हमने क्या कहा, ये वाला जो बैच है जो इंडियन GEOGRAPHY का है वो UPSC तक का बैच होगा, तो UPSC लेवल तक की आप इसमें तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर कुछ भी बीच में छोड़ेंगे नहीं, ओके। चलिए आगे चलते हैं। और देख, और मैं बता दे रहा हूं, और मैं बता देता हूं एक और इस मैप को देखिए, चाइना कितने ज्यादा भारत से, पता है ये कहते हैं ना, भारत के विरुद्ध कितने कितने काम करता है। एक है string of pearls, string of pearl, इसको कहते हैं मोतियों की माला, मोतियों की माला। भारत को चाइना धीरे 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 घेर रहा है, ठीक है। अब भारत को घेर रहा है और भारत को घेरने वाली जो रणनीति है चाइना की, उसी को कहा जाता है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, यानी मोतियों की माला। बात समझ गए नहीं? इसी को क्या कहा जाता है? मोतियों की माला। तो यहां पे देखिए ये भारत है, ये क्या है? ये भारत है। यहां पे देख लीजिए ये चाइना है। अब चाइना ने भारत को क्या किया? भारत को कब्जा करने, यानी भारत पे कब्जा तो नहीं, भारत को घेरने के लिए उसने सबसे पहले बांग्लादेश में, ये बांग्लादेश है याद रखना, एक लोकेशन मैं आपको बता रहा हूं, ड्रॉ कर रहा हूं और आपको अच्छे से याद रखनी है। ये बांग्लादेश है, बांग्लादेश में चिटगांव एक बंदरगाह है, कौन सा वो है? चिटगांव एक बंदरगाह है और इसे बंदरगाह पर कब्जा कर लिया है। कब्जा नहीं, यानी इस पर अपनी, अपनी पकड़ मजबूत कर रखी है। यहां, यहां इसने बांग्लादेश से ये बंदरगाह को ले लिया है, ठीक है, और यहां से वह भारत को काउंटर कर सकता है। देखो भारत यहां पर है। फिर उसके बाद इसने म्यांमार से एक जगह यहां पर बंदरगाह ले, ले रखा है, उसका नाम है सितवे बंदरगाह। तो सितवे बंदरगाह से भी भारत को काउंटर कर सकता है। फिर यहां पर इसने कोको आइलैंड, जो कोको आइलैंड कहां पर है, जो म्यांमार का जो एक छोटा छोटा सा एक द्वीप है, उस पर अपना एक बंदरगाह बना रखा है। फिर यहां पर श्रीलंका है हम्बनटोटा, हम्बनटोटा पर एक बंदरगाह बना रखा है। फिर यहां पर जो क्या है, यहां पर आपको मालदीव है, मालदीव में एक बंदरगाह बना रखा है। फिर यहां पर ग्वादर में एक बंदरगाह बना रहा है और यहां पर स्टेट ऑफ हॉर्मुज में उसने एक बंदरगाह बना रखा है और यहां पर बाब अल मंडेब जो स्टेट है वहां पर भी एक बंदरगाह बना चुका है। देखिए इस तरह से यह भारत को क्या कर रहा है, इसने भारत को चारों ओर से घेर लिया है। देखिए ये क्या कर, क्या किया इसने, भारत को चारों ओर से घेर रखा है। यहां पर दिखाई दे रहा है भारत को, यहां पर कौन सा है, यहां पर चटगांव है, फिर यहां पर सित्ते बंदरगाह है, फिर यहां पर क्या है, ये यहां पर कोको वाला बंदरगाह है, यहां पर हम्बनटोटा बंदरगाह है, यहां पर मालदीव वाला बंदरगाह है, यहां पर जो आपको दिखाई देगा ग्वादर बंदरगाह है, इस तरफ इस यहां पर हॉर्मुज पर उसने एक बंदरगाह बना रखा है, फिर यहां पर एक बाब अल मंडेब पर भी उसने अपना एक बेस स्थापित कर लिया है। इसी वाली पॉलिसी को कहा जाता है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, जो भारत के खिलाफ ये कर रहा है, भारत को धीरे धीरे कर, क्या कर रहा है, कब्जा करने के लिए कार्य कर रहा है।
बात समझ आएगी नहीं? इसी को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स कहा जाता है। इसके अलावा इसने बहुत सारे काम किए हैं, लेकिन हम केवल भारत और चाइना के संबंधों की बात कर रहे हैं, इसलिए हम भारत और चाइना के संबंधों की बात करेंगे। कभी ये प्रश्न आ जाए स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स किससे संबंधित है, तो आप बताओगे कि चाइना जो भारत के चारों ओर एक मोतियों की जैसी माला बना रहा है, ये मोतियों की माला नहीं होगी, ऐसे करके ऐसे ऐसे तो मोती होते हैं, तो ये इसी को कहते हैं स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स। ये भारत को, ठीक है, भारत को के कभी आ, भारत और पाकिस्तान, भारत और चाइना में कभी युद्ध हुआ तो हम चारों तरफ से भारत पर हमला कर सकते हैं, हम भारत को नियंत्रित कर सकते हैं, भारत को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये भूल गया, ये भूल गया, अब उन्नीस सौ बासठ वाला भारत नहीं है, ठीक है। अब आँख उठाओगे तो दोनों आँखें फोड़ दी जाएँगी, एक आँख उठाओगे तो हम दोनों आँखें फोड़ देंगे, एक हाथ उठाओगे तो दोनों टांगे काट देंगे आपकी। अब ये उन्नीस सौ बासठ वाला भारत नहीं है। हमने इसको काउंटर करने के काम किया। हमने क्या किया, काउंटर किया कि चलो ये जो काम कर रहा है हम इसका एक काउंटर निकालते हैं कि इसके जो स्ट्रिंग ऑफ जो पल्स है उसके जस्ट काउंटर किया, और काउंटर के लिए हम लेके आए डायमंड ऑफ नेकलेस, ठीक है। क्या लेके आए हम, डायमंड ऑफ नेकलेस, नेकलेस। यूँ लो तुम्हारी क्या है, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है, और हमारी देखो डायमंड ऑफ नेकलेस है। तुमने हमको, तुमने क्या सोचा कि तुम हमें चारों तरफ से घेर लोगे, हम तुम्हें नहीं घेर पाएँगे। दिखाते हैं तुम्हारी औकात। देखिए यहां पर देखिए डायमंड ऑफ नेकलेस में यहां पर आपको चाबहार बंदरगाह भारत ने बनाया, ठीक है। यहां पर मंगोलिया में अपना सैनिक बेस अड्डा बना दिया, यहां पर जापान में भी एक अपना बेस बना लिया, यहां पर वियतनाम में अपना बेस बना लिया, यहां पर अंडमान निकोबार में हमारा बेस है ही, यहां पर हमने एक बेस बना लिया, ठीक है। और यहां पर हमने एक बेस बना लिया है जो मेडागास्कर के ऊपर एक द्वीप लेके, तो इसको हमने चाइना को चारों ओर से घेर लिया। उसने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स में भारत को चारों ओर से घेरा, हमने चाइना को चारों ओर से घेर लिया। चाइना के लिए लाइफलाइन, क्योंकि चाइना क्या औद्योगिक देश है, औद्योगिक देश के लिए तेल की जरूरत है, और तेल सबसे ज्यादा कहां से जाता है बेटा, याद रखना, तेल जाता है यहां होकर, तेल जाता है यहां होकर। ये क्या है, ये मलक्का स्ट्रेट है। क्या है ये, मलक्का स्ट्रेट है। और यहां पर हमारा बेस है, यहां पर हमारा बेस है। युद्ध होगा तो हम इसको कट ऑफ कर देंगे, चाइना में तेल की जो सप्लाई है वो खत्म हो जाएगी। अगर तेल की सप्लाई खत्म हो गई तो चाइना घुटनों पर आ जाएगा, मर जाएगा चाइना, अगर हम केवल इसको रोक दें तो। तो अब चाइना हमें ऐसे न समझे जैसे हम कभी पहले हुआ करते थे, आज हम ऐसे नहीं हैं। ओके, अब हमने बहुत कुछ अपने आप में बदलाव कर लिया है। तो बात समझ आ गई नहीं? उल्टा है, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स का जो काउंटर जो इंडिया ने किया है वो कौन सा किया है, वो किया है डायमंड ऑफ नेकलेस। क्या किया है, डायमंड ऑफ नेकलेस किया है, याद रखें। आगे चले, अब आगे चलें, एक और मैं आपको थोड़ा चाइना के बारे में बता दे रहा हूं। चाइना के बारे में आप इसलिए बहुत सारी चीजें आपको डिस्कस कर रहा हूं जिससे कि आपको चाइना को समझने में काफी आसानी हो जाए। एक और चीज चाइना के बारे में बताऊं, इसको कहते हैं, ये जो चाइना आपको दिखाई दे रहा है ये जियांग है, ये उरुंगी है, इसके बाद अल्टमी है, ये बिश्केक है, यहाँ में समरकंद है, दुशानबे है, तेहरान है, यहाँ पे इस्तांबुल है, मास्को है, यहाँ पर है। ये सब एक रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है रेड लाइन। चाइना जब अपने आप में शक्तिशाली था प्राचीन टाइम में, तो यहां से क्या होता था, यहां से वो रेशम को, क्योंकि सबसे ज्यादा जो टेक्नोलॉजी रेशम की थी वो चाइना के पास थी। चाइना रेशम का उत्पादन करता था और रेशम को बनाने का जो कार्य था वो क्या था, वो चाइना की, चाइना के पास ही टेक्नोलॉजी थी। तो इस मार्ग से, यानी यहां से होते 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 ये रेशम का व्यापार करता था पूरे यूरोप तक। ये पूरा यूरोप आ गया ना, समझ में आ गया नहीं, यहां से लेकर पूरे यूरोप तक करता था, ठीक है। और क्या करता था, ये यहां से भी करता था ऐसे करके, साथ ही साथ वो यहां से भी रेशम मार्ग का अनुसरण करता था। ये समुद्री मार्ग है, ये नीला नीला बना हुआ है, वो ऐसे करके करता था। अब क्या हुआ कि चाइना का विकास हो गया है, आपको पता है चाइना का अच्छा खासा विकास हो गया है, चाइना के पास पैसा है और बहुत ज्यादा पैसा है, बात समझ गई, चाइना के पास थोड़ा बहुत पैसा थोड़ी है, बहुत पैसा है। अब उसने एक नीति अपनाई, उसने क्या किया कि इस रेशम मार्ग को मैं पुनः क्या करूंगा, जीवित करूंगा, इस रेशम मार्ग को मैं दोबारा से बनाऊंगा। यानी ये भारत, ये चाइना के प्राचीन गौरव की बात है। चाइना पहले से यहां पर व्यापार करता था, तो ये गौरव की बात है चाइना के लिए, तो मैं इस दोबारा से रेशम मार्ग का पुनर्स्थापना करवाऊंगा। अब रेशम मार्ग की पुनर्स्थापना कैसे होगी कि यहां से मैं रोड बनाऊंगा, ये रोड, ये सारी चीज को इसको पुनर्जीवित करूंगा जितनी ये जगह है। ओके, तो चाइना ने कहा कि ऐसा है, इन सारे देश, कजाकिस्तान से कहा, ये कजाकिस्तान है इसके पास सबसे पहले, कि लो पैसा लो और अपने यहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करो, रोड बनाओ। और चाइना खूब पैसा दे देता है, इतना पैसा दे देता है, उतनी देश की जीडीपी भी नहीं होती, उतना ज्यादा पैसा देता है और धीरे धीरे उस देश की चीजों को अपने नियंत्रण में ले लेता है। जैसे कुछ एग्जांपल बता रहा हूं, ये श्रीलंका, अब श्रीलंका, श्रीलंका है, श्रीलंका में श्रीलंका से कहा कि एक काम करो कि आप अपने यहां पे एक, एक बंदरगाह बनवा लो, बहुत बड़ा बंदरगाह होगा, थोड़ा बहुत बंदरगाह नहीं, बहुत बड़ा बंदरगाह होगा। याद रखो इतना बड़ा बंदरगाह होगा, इतना ज्यादा आपके पास ये जो जहाज आएंगे और तमाम यहां पे तेल भरा जाएगा, इतना ज्यादा विकास होगा, इतना ज्यादा विकास होगा, लो करोड़ों लो, अरबों रुपए लो, पकड़ो रुपए पकड़ो। तो श्रीलंका को लगा अरे बड़ी अच्छी बात है, अरे चाइना तो बड़ा अच्छा है, इसने मुझे यहां पे इतना पैसा दे दिया। पूरे श्रीलंका की जितनी जीडीपी नहीं है उससे ज्यादा, श्रीलंका पास पैसा ही नहीं है, उससे ज्यादा तो कर्ज ले हो गया। अब कर्ज से हम्बनटोटा बन गया, यहां पे हम्बनटोटा, फिर चाइना का भैया पैसा दो मुझे, उसने कहा पैसा है ही नहीं, तो फिर एक काम करो, इस हम्बनटोटा पर हमारा अधिकार दो, या तो पैसा दो या अधिकार दो। तो इस हम्बनटोटा पर चाइना ने अपना अधिकार कर लिया। इसी प्रकार से सारे देशों को ये क्या करता है, आवश्यकता से ज्यादा कर्ज देता है, और कर्ज दे दे के, दे दे के, दे दे के कर्ज क्या करता है, उनकी, उनकी जो इकोनॉमी है उस पर कब्जा कर लेता है। जब यहां पर कब्जा, यहां पर जो ये इनके डेप्थ ट्रैप में फंस जाते हैं, ऋण के जाल में फंस जाते हैं, और फिर चाइना के खिलाफ आवाज नहीं उठा पाते। चाइना के, चाइना फिर बहुत सारे उल्टे सीधे कार्य कर देता है, उसके बाद भी आवाज नहीं उठा रहे। ठीक है, ये चाइना ने यही काम किसके साथ किया है अब, पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान में यहां पर ग्वादर बंदरगाह है, उसका डेवलपमेंट कर रहा है, सीपेक वाला रोड बना रहा है, और चाइना को इतना ज्यादा, ये पाकिस्तान को इतना ज्यादा कर्ज दे दिया है, पाकिस्तान की सात पुश्तें में उस कर्ज को चुका नहीं पाएंगी, और एक दिन ये चाइना इस ग्वादर बंदरगाह पे भी अपना कब्जा स्थापित कर लेगा। तो ये अपने जितने भी ये इस, इस पे जो दिखाई दे रहे हैं, ये यहां पर वो क्या कर रहा है, धीरे धीरे इनको कर्ज दे रहा है और इन्हें अपने कर्ज के जाल में फंसा रहा है। खूब कर्ज देता है, खूब पैसा है, खूब कर्ज देता है। और तुम्हें बताऊं ये कितना बढ़िया, कितना और कितना चालाक है, और इससे भी आपको पता चलेगा इतना चालाक है कि जहां पर ये जो कर्ज देता है, ये कर्ज देता किसमें है, कर्ज देता इंफ्रास्ट्रक्चर में, आधारभूत ढांचे में, जैसे रोड का विकास, जैसे बंदरगाहों का विकास, जैसे किसका विकास, अगर और किसकी विकास करेंगे तो हवाई अड्डों का विकास, उनके विकास के लिए पैसा देता है। और एक और शर्त लगा देता है, पैसा जब ही देंगे जब आप एक काम करोगे कि चाइना की जो कंपनियां हैं उनको आप अगर अपने यहां पर टेंडर दोगे, वहां पर ठेका दोगे, तभी हम क्या करेंगे, तभी हम यहां पर आपको कर्जा देंगे। बात समझ आ गई नहीं? तो पहले कर्जा देता है, फिर चाइना की कंपनी यहां पर टेंडर ले लेती, वो ठेका ले लेती है, फिर चाइना का ही उसमें सामान का यूज होता है, चाइना के यहां पर विकास होता है, वहां पर सामान बनता है, वहां की जीडीपी बढ़ती है और कर्जा का कर्जा यूज होता है, साथ ही साथ इन पर ये बोझ भी बढ़ जाता है, कर्जे का बोझ, और हाई ब्याज पर, सबसे ज्यादा ब्याज पर ये कर्जा देता है। बात समझ आएगी नहीं? तो ये कुछ कर रहा है चाइना, ओके, ये कुछ कर रहा है चाइना, जो मैं आपको यहां पे बता रहा था। ये जितने भी सिल्क रूट पर जो देश दिखाई दे रहे हैं, सबको ये अपने कर्ज के जाल में फंसाता जा रहा, फंसाता जा रहा, फंसाता जा रहा है। यहां तक कि इटली को भी उसने अपने कर्ज के जाल में फंसा रखा है। चलिए, खैर चलिए, हर चीज का एक काउंटर होता है, हर चीज का एक काउंटर होता है, याद रखें। अभी क्या हुआ, एक जी सेवन मीटिंग हुई, याद रखना। अभी क्या हुआ, ये मैं पूरा खत्म कर दूं। अभी क्या हुआ, हाल ही में ब्रिटेन में जो जी सेवन, एक जी सेवन मीटिंग हुई, ये कहां पर हुई, यूके में हुई। अब इसका सिल्क रूट से क्या संबंध है, थोड़ा सा ये बात बताइए। यस सर, डबल फायदा उसी का, बिल्कुल सही बात है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। थोड़ा सा बात समझ लीजिए। जी सेवन की मीटिंग हुई कहां पर, यूके में। जी सेवन में कौन कौन से देश हैं देख सकते हैं। यूनाइटेड स्टेट है, यूनाइटेड किंगडम है, कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूरोपीय यूनियन है। ये वाली बात याद रखना।
जी सेवन में कौन कौन से देश हैं, इनको आपको रटना है, याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर जो आपको ये नीले नीले दिखाई दे रहे हैं, ये नीले नीले जो दिखाई दे रहे हैं ना आपको, ये सब क्या है, जी सेवन है। ओके, तो यहाँ पर क्या है, कनाडा है, ये यूएसए है, यहाँ पर इटली और फ्रांस, तुम्हें पता है इटली और कौन कौन से हैं यहाँ पर, इटली और जर्मनी और फ्रांस, ये इटली जर्मनी फ्रांस है, ये इटली, ठीक है, जर्मनी, वो इटली फ्रांस और जर्मनी, और यहाँ पर यूके और पूरा यूरोपीय यूनियन, तो ये पूरा यूरोपीय यूनियन ये संस्था है, एक यहाँ पर जापान है। ओके, इतने हैं, याद रखना। दोबारा देख लो, यूनाइटेड स्टेट, ठीक है, अमेरिका है, यूनाइटेड किंगडम है, कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूरोपीय यूनियन है। पहले इसमें एक और था जिसका नाम है रसिया। पहले कौन था, रसिया था। तो पहले इसको क्या कहा जाता था, जी एट। रसिया ने क्या किया, रसिया ने एक जगह पर कब्जा कर लिया था, बताऊंगा, उसके बाद इन्हें जे उससे निकाल दिया गया, अब उसके जी सेवन में, ठीक है, अब जी सेवन में सात है। यहां पर मीटिंग हुई, यहां पर भारत को भी बुलाया गया। भारत ऑब्जर्वर स्टेट है, ठीक है, क्योंकि अभी उसको जी सेवन का दर्जा नहीं मिला है, भारत को बुलाया गया। और उसमें, ठीक है, जियो बाइडन, जो जियो बाइडन जो प्रधानमंत्री हैं कहाँ के, ये प्रेसिडेंट हैं जो जियो बाइडन यूएसए के, इन्होंने एक नया कदम उठाया है, नया कदम उठाया है। वो कदम यहां पे लिखा हुआ है, मैं आपको बताऊंगा। एक इन्होंने एक नया, ठीक है, एक नई चीज लेकर आए हैं और चाइना के डेप्ट ट्रैप, चाइना के जो कर्ज जाल को, ठीक है, बचाने के लिए वो एक नया चीज लेके आए हैं, बी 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 डब्ल्यू, याद रखना, बी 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 डब्ल्यू। इसका नाम क्या है, बिल्डिंग बैक बेटर वर्ल्ड, ठीक है। ये नया एक इनिशिएटिव है, इनिशिएटिव उठाया गया है जियो बाइडन की तरफ से, ठीक है। अब कहोगे कि जियो बाइडन, हाँ बिल्कुल बनाया था जियो बाइडन। जियो बाइडन ने ये क्यों, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया था कि चाइना अपने आसपास के देशों को कर्ज के जाल में फंसा रहा है, तो जियो बाइडन एक इनिशिएटिव लेके आए हैं जी सेवन का कि हम एक नई चीज लॉन्च कर रहे हैं बी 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 डब्ल्यू, यानी building back a better world, और इसमें हम फंड रखेंगे 40 ट्रिलियन डॉलर, 40 ट्रिलियन डॉलर पूरे पूरे जो चाइना का जो बजट है, पूरे जो चाइना की अर्थव्यवस्था है वो मात्र 12 ट्रिलियन से 14 ट्रिलियन है, और ये 40 ट्रिलियन का एक क्या बनाया जाएगा, फंड बनाया जाएगा, और सारे देशों से कहा जाएगा अगर आपको कर्ज की जरूरत है तो हमसे लो, इस बी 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 डब्ल्यू की जो इनिशिएटिव है उससे कर्ज लो, तो बाकी सारे देश चाइना के कर्ज जाल में फंसने से बच जाएंगे और सारे देशों को हम कर्ज के जाल से निकाल लेंगे, चाइना के बढ़ते हुए प्रभाव को हम कम कर पाएंगे। ठीक है, तो भारत से कहा कि आप भी इस योजना में शामिल हो जाओ। भारत ने कहा सोचेंगे।
अभी हम स्टडी करेंगे। अरे तुरंत कहो हाँ शामिल हो जाएँगे। अरे अब तो सीना ठोके, जब दुश्मन है तो सीना ठोके कहो कि हाँ दुश्मनी निभाई है तो दुश्मनी निभाने के लिए तैयार है, हम भी तैयार हैं। हम अभी तक चाइना के खिलाफ काम करने से पहले पचास बार सोचते हैं। अरे सीधे कहते, तुरंत वहीं से घोषणा करते, हाँ हम बिल्कुल इस चीज में तैयार हैं, चाइना के कर्ज जाल से हम देशों को बचाएँगे और भारत को अब अपनी एक अंतर्राष्ट्रीय छवि ऐसी बनानी पड़ेगी स्वतंत्र, जिस पर कोई नियंत्रण नहीं करता, जो किसी के दबाव में नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं किया। खैर चलिए, चल रहा है तो कोई, खैर अभी इसमें शामिल नहीं हुए, लेकिन हाँ ये इनिशिएटिव शुरू हो गया है। ये जैसे ही लॉन्च हो जाएगा, चाइना का जो सिल्क रूट वाला प्रोजेक्ट है वो क्या हो जाएगा, धरा का धरा रह जाएगा। इस चाइना ने सोचा है कि डेप्थ जाल में सब देशों को फंसा लेंगे, तो बी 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 डब्ल्यू है, इसे डेप्थ जाल से सबको निकाल लेगा और चाइना के बढ़ते हुए प्रभाव को क्या कर देगा, कमजोर कर देगा। एक जी सेवन के टाइम पर एक अमेरिका जो, जो चाइना का एक अखबार है, जी सेवन के टाइम पर चाइना के एक अखबार है, वैसे उसका नाम है ग्लोबल टाइम्स, याद रखना। चाइना का एक अखबार है, उसका नाम क्या है, ग्लोबल टाइम्स, याद रखना। उस समय पर इस ग्लोबल टाइम्स ने क्या किया, एक चित्र प्रकाशित किया। क्या किया, एक पिक्चर आई, एक चित्र प्रकाशित किया और चित्र में देखो ये चित्र दिखाया गया। अब ये चित्र चर्चा का विषय बन गया है। ये चित्र जो है वो अपने आप में एक चर्चा का विषय बन गया है, वो याद रखना। बस लास्ट है यहां पर, यहां पर आपको एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसको अगर छोड़ दिया जाए, एक दो तीन चार पांच छह सात, ये सातों के साथ जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये जी सेवन के देश हैं। ठीक है, अब इनका पता है, किसी को पता, किसी को बाज बना दिया है, किसी को घोड़ा बना दिया है, किसी को लोमड़ी बना दिया है, किसी को कुछ इसको शेर बना दिया, यूएसए है। ठीक है, तो यहाँ पर इस तरह से सबको यहाँ पर दिखा दिया है और भारत को दिखाया गया है ऐसे करके। देखो भारत को के पास कुर्सी भी नहीं है, यानी भारत की मजाक उड़ाई गई है। सीधी बात यह है कि भारत की मजाक उड़ाई गई है कि ये तो ऐसे ही पहुंच जाता है, क्योंकि जी सेवन का सदस्य नहीं है, इस कारण इसको नीचे बिठा दिया है। और देखो मजाक उड़ाने के पीछे देखो कितना, कितनी खतरनाक मजाक उड़ाई है उसने कि, कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है ये वाली चीज आपको दिखाई दे रही होगी, ये गंगा जल है, यहाँ पर गौमूत्र है और इसकी जो ये है ये इसको चढ़ाई जा रही है। ये आप हाँ बस दो मिनट ठीक है, तो यहाँ पे इसको ये बोतल चढ़ाई जा रही है। साथ ही साथ क्या है, ऑक्सीजन की कमी यहाँ पे दिखाई गई है, भैया ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके है, यानी बीमार हालत दिखाई गई कि भारत की कोई औकात नहीं है भारत को जग जाहिर बेइज्जत करने के लिए। ये ऐसे यानी भारत के माने भारत को बेइज्जती करने के लिए वो क्या क्या करता रहता है, आप ये पे देख सकते हैं। चलिए, तो आज की क्लास हमारी सिर्फ इतनी ही और अगली जो क्लास होगी वो होगी इंडिया पाकिस्तान रिलेशन के बारे में। इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर जो डिस्प्यूट है, कल की क्लास इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर की हम करवाएंगे। साथ ही साथ उसमें ये बहुत सारी चीजें हम आपको करवाने वाले हैं नेक्स्ट पाकिस्तान और उसके रिलेशन में।
ठीक है, यहाँ से इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर डिस्प्यूट शुरू हो जाएगा। तो India Pakistan border dispute, India Nepal border dispute, यही दो डिस्प्यूट हैं। उसके बाद हम सीधे सीधे इंडिया और इंडिया के जो फिजिकल, फिजिकल जो पोजीशन है उनके बारे में बताएंगे, हम फिजिकल जो जियोमॉर्फिक जो पोजीशन है उनके बारे में बताएंगे। तो आज की क्लास हम सिर्फ इतने ही यहीं पर छोड़ देते हैं, यही कह के कि इस वीडियो को बेटा अपने देश के लिए, ठीक है, और सारे लोगों को ये चाइना के संबंध में जो इन्फॉर्मेशन है उनको शेयर करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दो, वायरल कर दो। बहुत सारी चीज़ ऐसी है जो आज की युवा पीढ़ियों को नहीं पता है। तो चलिए इसी के साथ मैं यहाँ आपको छोड़े जा।